हॅलो एव्हरीवन, कसे आहात तुम्ही सगळे? मायसेल्फ किरण दोरगे आणि आजच्या व्हिडिओमध्ये आपण प्रॉपर डिस्कस करणार आहे MHT-CET 2018 चा पूर्ण क्वेश्चन पेपर। सो ये जो वीडियो है इसमें मैं प्रॉपर आपको बताऊंगा कि 2018 MHT-CET पेपर कैसे था, अभी 2020 ऑनवर्ड्स जो आपके MHT-CET के क्वेश्चन पेपर्स आने वाले हैं वो किस तरह से रहेंगे, तो एक प्रॉपर आपको एक एनालिसिस मिल जाएगा। MHT-CET का प्रिपरेशन करने से पहले कुछ 8 इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजीज है जिसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है। तो अगर आपने ज्यादा पढ़ाई नहीं किया है अभी तक और शॉर्ट ड्यूरेशन में आप मैक्सिमम स्कोर करना चाहते हो तो वो 8 इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजीज का एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है, how to score 170, 175 plus marks in MHT-CET। दूसरा है फिजिक्स के कौन से हॉट टॉपिक्स है और हमेशा उसमें से ही क्वेश्चंस आते हैं। तो अगर आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छा नहीं हुआ है तो वीडियोस आप देख लेना, जितने भी वीडियोस और मैंने प्रीवियस ईयर के MHT-CET के क्वेश्चन पेपर्स के डिटेल सॉल्यूशंस बनाए हैं, सवा सवा घंटे के वीडियोस है वो आप देख लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रॉपर उसकी लिंक्स में दे दूंगा आपको। तो अल्टीमेटली वो आपको बेनिफिट दे देगा। जर तुमचा अभ्यास झाला नसेल तर ते व्हिडिओज तुम्ही नक्की बघा, तुम्हाला खूप चांगला फायदा त्याचा होणार आहे। In this video I am going to discuss MHT-CET 2018 complete paper, और ये पेपर जो है इससे आपको एक पूरा आइडिया आ जाएगा कि पेपर को सॉल्व कैसे करते हैं। मतलब अगर आपका स्कोर 50 में से, अगर आप प्रैक्टिस टेस्ट वगैरह दे रहे हो और 50 में से 10-15 नंबर आ रहे हैं आपके, तो ये जो स्ट्रैटेजीज मैं आपको बता रहा हूँ वो यूज करके कम से कम टाइम में आप अपना स्कोर 30 टू 35 तक लेके जा सकते हो। अगर अभी आपका स्कोर प्रैक्टिस टेस्ट में 20 के नजदीक आ रहा है, 20, 25, 20, 21 ऐसा कुछ आ रहा है, तो श्योर 35 टू 40 के ऊपर कैसे लेके आना है। और ऑलरेडी अगर आप 30 प्लस जा रहे हो तो 45 के ऊपर आप कैसे टारगेट कर सकते हो, ये पूरा एनालिसिस आपको यहां से मिलने वाला है। क्योंकि अभी तक आपने जो पढ़ाई किया है शायद वो थोड़ा रैंडम नेचर का होगा, सब कुछ आप पढ़ने की कोशिश कर रहे हो, इसके लिए कुछ भी नहीं हो रहा है। सिलेक्टिव नेचर में पढ़ना स्टार्ट करो, अल्टीमेटली आपका स्कोर बूस्ट होने वाला है। क्योंकि क्वेश्चन पेपर जो है केमिस्ट्री फिजिक्स मिला के 90 मिनट्स का उन्होंने रखा है, तो सर्टनली 50 क्वेश्चंस हमें 45 मिनट्स के अंदर करने हैं। तो डेफिनेटली बोर्ड की भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इस तरह से क्वेश्चन पेपर को सेट करे कि नॉर्मल पढ़ाई किया हुआ पर्सन का भी 90 मिनट्स में 100 क्वेश्चंस अटेम्प्ट हो। तो इसके लिए कुछ पैटर्न होते हैं, एवरी ईयर वैसे टाइप के पैटर्न रिपीट होने के चांसेस अच्छे खासे होते हैं। एनीवेज, सो MHT-CET 2018 टेस्ट पेपर, जैसे मैं हर टाइम आपको बोलता हूं, हर टाइम हम लोग जब भी क्वेश्चन पेपर का डिस्कशन करते हैं, मान लो आप, आप अभी एग्जाम हॉल में हो तो इमीडिएटली क्वेश्चन पेपर सॉल्व मत करो, ठीक है। सबसे पहले आप इमीडिएटली देखो कि क्या क्वेश्चन पेपर है और किस तरह से उन्होंने क्वेश्चंस पूछे हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि शुरुआत के कुछ क्वेश्चंस जो होते हैं वो डिफिकल्ट दे देते हैं और आप उसमें बहुत ज्यादा टाइम इन्वेस्ट कर देते हो और अल्टीमेटली आपका जो ओवरऑल टाइम है वो कब निकल जाता है और आपका कुछ अटेम्प्ट भी नहीं होता, ऐसा हो जाता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, क्विकली ग्लांस करना है कि क्या क्वेश्चन पेपर उन्होंने सेट करके रखा है। आपको बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे मिलेंगे जिसके लिए आपको कुछ सॉल्व नहीं करना है, फैक्चुअल क्वेश्चंस होते हैं, आठ से दस क्वेश्चन आपको अंदाजे से मिल जाता है जो आपके इमीडिएटली हो जाते हैं, तो उधर ही उसको टिक कर देने का और उसके हिसाब से फिर जो बाकी के बचे हुए क्वेश्चन है उसको आप रिमेनिंग टाइम अलॉट कर सकते हो डिपेंडिंग ऑन your skills, कौन से चैप्टर्स आपने अच्छे से किए, कौन से कॉन्सेप्ट्स आपने अच्छे से किए, उसको आप प्रायोरिटी दो। अगर बहुत डिफिकल्ट और लेंथी क्वेश्चन दिख रहा है तो उसके ऊपर टाइम स्पेंड मत करो, अपना ईगो साइड में रखो और आप डायरेक्टली जो सिंपल सिंपल और मॉडरेट लेंथ वाले क्वेश्चन है उसको टारगेट करो, तो भी आपका स्कोर अच्छा आने वाला है। तो जैसे कि हम लोग डिस्कशन करते हैं तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि क्वेश्चन पेपर में उन्होंने क्या क्या दिया है, क्विकली देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन जो है वो सिंपल पेंडुलम से रिलेटेड है, ओके कोई बात नहीं, तो ये ऑसिलेशन चैप्टर से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर टू जो है वो आपका फ्लूइड मैकेनिक्स से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो ट्रांजिस्टर के बारे में बात कर रहे हैं, अगेन ये सेमीकंडक्टर का है। क्वेश्चन नंबर फोर ये डिस्क के बारे में बात कर रहे हैं, टेंजेंशियल फोर्स अप्लाइड वगैरह के बारे में बात कर रहे हैं, एंगुलर वेलोसिटी निकालनी है आपको, तो ये सर्कुलर मोशन वगैरह का थोड़ा सा हो सकता है। Let me zoom out. Okay, question number five again ये सर्कुलर रिंग के बारे में बात कर रहा है, तो ये magnetic effect of electric current में से है। सिक्स ये टू लाइट वेव्स के बारे में बात कर रहा है, उसकी इंटेंसिटीज के बारे में बात कर रहा है। वेव ऑप्टिक्स का ये क्वेश्चन है, इंटरफेरेंस एंड डायफ्रैक्शन से रिलेटेड है। ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज के बारे में बात किया है उन्होंने, तो एसी सर्किट से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एट जो है सर्किट दिख रहा है हमें, तो करंट इलेक्ट्रिसिटी में से एक क्वेश्चन होने वाला है और देख के हम लोग गेस कर सकते हैं कि ये व्हीटस्टोन्स नेटवर्क से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो सिंपल होने वाला है। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है वो एक बेसिक क्वेश्चन है, incident ray of a light with reflecting surface, ठीक है, तो इसका आंसर है ऑप्शन है ग्लांसिंग एंगल, है सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं है। तो हम लोग बोल रहे थे ना कि कुछ क्वेश्चंस आपको डायरेक्टली मिलेंगे जो आपको सॉल्व नहीं करने पड़ते, स्ट्रेट फॉरवर्ड, तो ये पेपर में भी वैसे क्वेश्चंस होने वाला है। क्वेश्चन नंबर टेन देखो, नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के बारे में बात करें तो अगेन ये सर्कुलर मोशन का क्वेश्चन है। ओके, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं, न्यूमेरिकल अपर्चर के बारे में बात कर रहे हैं, माइक्रोस्कोप, सिंपल क्वेश्चन है ये भी, ऑप्शन सी इसका आंसर है, देख के हम लोग कर सकते हैं। एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन ये कम्युनिकेशन सिस्टम का है। देखो तीन क्वेश्चन हमें ऐसे मिल गए कि जिसको सॉल्व नहीं करना था, स्ट्रेट फॉरवर्ड उसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है ये अगेन मैग्नेटाइजेशन से रिलेटेड है, जिसने फॉर्मूला लिस्ट बना के रखी है। फॉर्मूला लिस्ट वगैरह क्या होता है ये जो मैं बोल रहा हूँ उसके लिए वो एक वीडियो देख लेना आप, जिसमें प्रॉपरली डिस्कस किया गया है, एट स्ट्रैटेजीज बताई गई है। MHT-CET में 170 प्लस 175 प्लस स्कोर कैसे करते हैं उसका एक वीडियो है, उधर जाके देखो, तभी जाके मैं जो बोल रहा हूँ वो आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आएगा। आपको क्या करना होता है, जब भी आप प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले जितने भी टॉपिक्स आपके उनके एक स्ट्रिक्ट फॉर्मूला लिस्ट बनाओ टेक्स्ट बुक यूज करके, या जो भी आप रेफरेंस बुक यूज कर रहे हो, MHT-CET का प्रैक्टिस बुक यूज कर रहे हो, उसमें सारे लिस्ट ऑफ फॉर्मूला दिए हैं। लिस्ट ऑफ फॉर्मूला भी अगर आपको पता है तो ऐसे ही आपको बीस मार्क नंबर मिलने वाले हैं, जिसको लिस्ट ऑफ फॉर्मूला भी आता है।
और उसके एप्लीकेशंस अगर आप कर सकते हो तो वेल एंड गुड डबल हो जाएगा स्कोर। एनीवेज सिंपल क्वेश्चन है ये, देखो फोर्थ क्वेश्चन हमें मिला जो सॉल्व नहीं करना था, डायरेक्ट उसका आंसर है। Question number 14, electron in stationary hydrogen atom. तो इलेक्ट्रॉन्स आपका जो मॉडर्न फिजिक्स का है एटम्स मॉलिक्यूल न्यूक्लियस, उसमें से क्वेश्चन है एवरीवेयर ये फॉर्मूला के ऊपर क्वेश्चन पूछते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 मीटर वायर के बारे में बात कर रहे हैं और उसके बाद सिंक नहीं हो रहा ये सरफेस टेंशन के बारे में है, तो आपका फ्लूइड मैकेनिक्स है उसके अंदर सरफेस टेंशन का है उसमें है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 16 जो है वो क्वाइट लेंदी है, ये मोमेंटम से रिलेटेड है और इसमें आपको कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन के बारे में बात करनी है। आसान होता है लेकिन थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन बन जाएगा, ये सॉल्व करने के लिए एक मिनट से ज्यादा टाइम जाता है। Question number 17 S H M perform कर रहा है, सिंपल क्वेश्चन है, ये सॉल्व करने की जरूरत नहीं, स्ट्रेट फॉरवर्ड ओरली आप आंसर लेके आ सकते हो। ये फोर्थ क्वेश्चन हमें मिला है जो हम लोग डायरेक्ट कर सकते हैं एस एच एम से रिलेटेड, ऑसिलेशन से रिलेटेड। क्वेश्चन नंबर 18 ट्रांसफार्मर के बारे में बात कर रही है, अगेन सिंपल क्वेश्चन है, आपका एसी सर्किट्स के रिलेटेड है। Anyways question number 19 conductive wire length L diameter D one है, ओके, तो R is equal to rho L upon है, करंट इलेक्ट्रिसिटी का क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, सिर्फ अरेंजमेंट करनी होती है आपको यहाँ पे। उसके बाद question number 20 kinetic theory of gases से रिलेटेड है, सीपीसीवी से रिलेटेड है। हमेशा ये फॉर्मूला के ऊपर क्वेश्चन आता है, अगर आप ये फॉर्मूला से रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करके जा रहे हो तो आप गधे हो, ठीक है, मैं बहुत बार रिपीट कर चुका हूँ ये चीज को। Same formula, same question, same answer, same kind of answer every time. उसके बाद कैपिलरी ट्यूब के बारे में है, एरिया ए, सिंपल क्वेश्चन है ये, अगेन सरफेस टेंशन से रिलेटेड सिंपल क्वेश्चन है, फॉर्मूला यूज करना है। विथ फॉरवर्ड बायस, देखो ये सेमीकंडक्टर का क्वेश्चन है, कुछ करना ही नहीं है इसमें, ठीक है, देख के हम लोग कर सकते हैं question. Question number 22 PN junction diode close switch के जैसा एक्ट होता है कैसे, जब भी डिस्कशन करेंगे इसका आगे उसमें बताऊंगा। तो देखो अभी ये फोर्थ या फिफ्थ क्वेश्चन हमें ऐसे मिला है जो सॉल्व नहीं करना था, तो 22 में से चार क्वेश्चन तो चार पांच क्वेश्चन तो हमें मिल गए जो डायरेक्ट कर सकते हैं हम लोग। Question number 23 alternating electric field magnetic effect of electric current, ये भी चीज मैंने हमेशा बताई है आपको कि ये टॉपिक आपको करके जाना है, छोड़ना नहीं है, इसके ऊपर क्वेश्चन बोर्ड आपका पूछ रहा है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 24 ये एक थिकनेस के बारे में बात कर रहा है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया है, एक लाइन का क्वेश्चन है, ये भी हम लोग ओरल क्वेश्चन जैसा कंसिडर कर सकते हैं। फाइव इंटू वन पॉइंट सिक्स करना होता है आपको, सो एट सेंटीमीटर डायरेक्ट आप आंसर लेके आ सकते हो। देखो ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन कैसे बताता हूँ, तो छठवां क्वेश्चन हमें मिला है। Question number 25 string of vibration fifth overtone, ये आसान क्वेश्चन है, हमेशा मैं बताता हूँ कि स्ट्रिंग, आ, उसके बाद organ pipe closed at one end, organ pipe open at both the ends, ये आपको करना ही है। क्वेश्चन नंबर 24 हालांकि लाइट में से है। क्वेश्चन नंबर 25 जो है आपका वो सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स या फिर आप साउंड वेव्स या फिर आप स्टेशनरी वेव्स बोल सकते हो। क्वेश्चन नंबर 26 वेक्टर जैसा दिख रहा है, सिंपल क्वेश्चन होने वाला है और हमें रिलेशन निकालना होता है, तो जो रिलेशन निकालने वाला क्वेश्चन होते हैं ना वो हमेशा आसान होते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 स्क्वायर दिया है आपको, रॉड्स रखे हैं, आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। ओके, कैसे निकालना है बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर 28, ये भी एक वेक्टर से रिलेटेड है। देखो वेक्टर से दो क्वेश्चंस आ गए ये साल। ओके, क्वेश्चन नंबर 29, ये सिंपल क्वेश्चन है, देख के आ जाना चाहिए। तो देखो सेवेंथ क्वेश्चन ऐसा है कि जो सॉल्व नहीं करना था, स्ट्रेट फॉरवर्ड इसका आंसर है। मैग्नेटिज्म में से ये क्वेश्चन है, पैरामैग्नेटिज्म, डायमैग्नेटिज्म, फेरोमैग्नेटिज्म क्या होता है उसके बारे में उन्होंने पूछा है। क्वेश्चन नंबर 30 उन्होंने दिया है, mass is suspended from a vertical string, SHM perform कर रहा है, अगेन ये ऑसिलेशन में से क्वेश्चन है। एनीवेज आसान होने वाला है क्वेश्चन, लेकिन थोड़ा बड़ा भी होगा। Question number 31 moment of inertia के बारे में बात कर रहे हैं, रोटेशनल मोशन से आपका है, that is rotational dynamics. So ये सिंपल क्वेश्चन है, हमेशा इसके ऊपर क्वेश्चन पूछते हैं। ये मैंने ऑलरेडी बता दिया है आपको कि ये करना है। काइनेटिक एनर्जी के बारे में तो चीज हमेशा मैं बताता हूँ कि करना ही है, वो पूछते ही है। क्वेश्चन नंबर 32 एक्सप्लोजन के बारे में है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो यस, ये मोमेंटम से रिलेटेड क्वेश्चन है आपका, question 32। Question number 33 photocell देख के क्वेश्चन आ जाना चाहिए आपको। तो ये नाइन्थ क्वेश्चन है जो सॉल्व नहीं करना था, स्ट्रेट फॉरवर्ड इसका आंसर देख के कर सकते हो। ये आपका मॉडर्न फिजिक्स का इलेक्ट्रॉन्स, फोटॉन्स वगैरह जो चैप्टर्स होंगे उसमें से है। Question number 34 vertical circular motion से रिलेटेड है। ये भी मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लिस्ट है, इसमें ये पॉइंट है कि ये करना ही आपको, वर्टिकल सर्कुलर मोशन से रिलेटेड क्वेश्चन आते ही है। तो ये भी एक वन लाइनर क्वेश्चन है, देख के आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 10 हो गया जो इजीली आप कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 35 उन्होंने दिया है, क्वेश्चन नंबर 35 ओरली आ जाता है। जिसने भी इलेक्ट्रोस्टैटिक का गॉस लॉ के एप्लीकेशन किए तो जो लास्ट वाला एप्लीकेशन है उसका ये फाइनल आंसर है। तो E is equal to sigma upon two epsilon naught इसका फॉर्मूला होता है। तो डिस्टेंस के ऊपर डिपेंड इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं करता, तो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक में से है। क्वेश्चन नंबर 36, ये डोपलर इफेक्ट हमेशा मैं बताता हूँ, डोपलर साउंड के बारे में करो। तो देखो क्वेश्चन नंबर 11 ऐसा हो गया जो हमें सॉल्व नहीं करना था स्ट्रेट फॉरवर्ड। तो 36 में से 11 क्वेश्चन तो ऐसे जो सॉल्व नहीं करने हैं, आप समझ रहे हो, देख के मैं बता रहा हूँ आपको आंसर। तो इसके लिए तो मैंने ये डिस्कशन का नाम रखा है ना, how to solve physics in 45 minutes, less than 45 minutes, तभी जाके ये 45 मिनट्स के अंदर होता है। जब तक मैं 50 क्वेश्चन पढ़ूंगा ना, अभी तो आप बोल रहे हो कि सर ये पढ़ते पढ़ते तो 7-8 मिनट गए, नहीं, मैं अभी बोल रहा हूँ इसलिए हो जा रहा है। जब भी आप क्वेश्चन फटाफट से देखना स्टार्ट करोगे ना, 5 से 6 मिनट के अंदर आपके 11-12 क्वेश्चन हो जाते हैं, समझ रहे हो, डबल हो गया रेट। तो 45 मिनट्स के अंदर करने हैं, माइनस ट्वेल्व करो, ठीक है, सॉरी 50 में से 38 क्वेश्चन हमारे तो ऐसे ही हो गए अभी तक। तो देखो ना अपना टाइम सेव हो रहा है। एनीवेज, तो क्वेश्चन नंबर 36 देख के आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 37 अगेन मैं आपको ब-, बोला है डिफ्लेक्शन ऑफ गैल्वेनोमीटर के बारे में करो, ठीक है। अगर आपको झूठ लग रहा है आप जाओ, मैंने जो लिस्ट बना के रखा है उसके ऊपर चेक करो, ये पॉइंट होगा उसमें। Question number 37। Anyways question number 38 ये बॉडी के बारे में बात कर रहा है। ये भी मैंने बोला था ग्रेविटेशन में ये आपको करना है। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी के ऊपर हमेशा क्वेश्चन पूछते हैं because उसमें वही तो एक बचा है जिसके ऊपर वो पूछेंगे। लेकिन ये क्वेश्चन जो होगा वो कभी-कभी ट्रिकी होगा, थोड़ा सा लंबा होगा, तो टॉपिक हमें पता होता है, लेकिन एग्जाम में सॉल्व करने के लिए दो ढाई मिनट चले जाते हैं कभी-कभी, और कभी-कभी गलत आंसर आ जाता है। तो ये ऐसे क्वेश्चन होते हैं चाहिए तो छोड़ के आओ, कोई दिक्कत नहीं, दो चार क्वेश्चन छोड़ सकते हो अगर डिफिकल्ट लग रहा है तो, क्योंकि अगर इसको सॉल्व करते बैठोगे तो जो केमिस्ट्री का पेपर है वो रह जाएगा। एनीवेज क्वेश्चन नंबर 39, ठीक है, ये कैपेसिटर्स के ऊपर है। अगेन सीरीज पैरेलल कैपेसिटर का मैंने लिस्ट में इंक्लूजन करके दिया है आपको। सो क्वेश्चन नंबर 39, क्वेश्चन नंबर 40 देखो क्या है, हीट एनर्जी के बारे में बात कर रही है। बहुत आसान क्वेश्चन होता है आपका, काइनेटिक थियरी ऑफ गैसेस का जो रेडिएशन वाला पार्ट है इसमें से ही है। क्वेश्चन नंबर 41 दो वायर्स के बारे में बात कर रही है। ये आपका जो इलांगेशन बोल रहा है, मतलब आपका इलास्टिसिटी करके चैप्टर होगा मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड, उसका जो फाइनल एनर्जी वाला इक्वेशन है उसमें से ये क्वेश्चन है और उसमें भी ये यंग्स फॉर्मूला यूज कर रहा है। एनीवेज उसके बाद question number 41 units dimensions measurement chapter number 1, ये देख के क्वेश्चन आता है, देख के सॉल्व भी नहीं करना है, 15 सेकंड के अंदर मैं इसका आंसर बता सकता हूँ आपको, ठीक है। एनीवेज तो ये क्वेश्चन नंबर 13 हो गया जो हमें सॉल्व नहीं करना था। क्वेश्चन नंबर 43 ग्राफ, मतलब जो आप फॉर्मूला लिस्ट बना रहे हो उसमें टेक्स्ट बुक के अंदर जितने भी ग्राफ्स है वो भी आपको ड्रॉ करने हैं। तो ये क्वेश्चन आपका बन गया, ये भी आपको सॉल्व नहीं करना था। सो क्वेश्चन नंबर 14 बन गया आपका जो सॉल्व नहीं करना था, देख के आंसर आता है। क्वेश्चन नंबर 44 देखो, ये भी एक सिंपल क्वेश्चन है, तो 15 क्वेश्चन तो अभी तक हो गए जो मुझे सॉल्व भी नहीं करने थे, पेन को टच भी नहीं करना था। Question number 45 de Broglie's wavelength, ये सिंपल क्वेश्चन है, हर साल पूछते हैं, हाफ ऑफ एमवी स्क्वायर, उसके बाद मोमेंटम सब्स्टिट्यूट करते हैं, कैसे करना है बाद में बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर 47 एन के बारे में ये बात कर रहा है और ये आपको नंबर ऑफ वेव्स प्रोड्यूस कितना करना है, सिंपल हार्मोनिक, ओके, ये सुपर पोजिशन ऑफ वेव्स में से क्वेश्चन है, देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं, ये स्ट्रेस और स्ट्रेन के ऊपर है, तो ये इलेक्ट्रो, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी के ऊपर क्वेश्चन है, हमेशा आता है, ये चैप्टर हॉट फेवरेट है, चैप्टर में से ये क्वेश्चन, ये उनका हॉट फेवरेट है। क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं, मैग्नेटिक फील्ड आपको निकालना है बार मैग्नेट से रिलेटेड, तो स्ट्रेट फॉरवर्ड उसका फॉर्मूला होता है, इतना सब डायग्राम वगैरह ड्रॉ नहीं करना है, क्वेश्चन देख के फॉर्मूला लगाना है, आंसर लेके आना है, ये बहुत जल्दी हो जाता है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 49 ग्रेविटेशन से रिलेटेड सैटेलाइट के बारे में बात कर रहा है, और क्वेश्चन नंबर 15 जो है वो अगेन एक सिंपल क्वेश्चन है। तो देखो ओवरऑल 50 क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें से 13 से 14 क्वेश्चन मुझे पेन को टच भी नहीं करना था और मेरा हो गया। तो अगर पि-, पहले श-, शुरुआती के अगर मैं 5 मिनट भी दे देता हूँ तो मेरे 14 क्वेश्चन हो रहे हैं, तो अगर मेरे 40 क्वेश्चन हो रहे हैं तो जो बचे हुए 40 मिनट है उसमें मेरे 35 क्वेश्चन क्यों नहीं होंगे? आप थोड़ा दिमाग लगाओ ना। इस तरह से तो टॉपर लोग सॉल्व करते हैं पेपर, ठीक है। और जो मतलब एवरेज पर्सन होता है वो पहले ही लाइन से चालू करता है पेपर सॉल्व करना, 1.5 घंटे में सिर्फ उसका फिजिक्स होता है, नहीं तो फिजिक्स के 10 क्वेश्चन, केमिस्ट्री के 50 क्वेश्चन में से 30-40 कर लेता है और काम खराब हो जाता है, ठीक है। तो ये था 50 क्वेश्चंस का क्विक एनालिसिस। अभी हम लोग वन बाय वन सारे क्वेश्चंस देखेंगे कि किस तरह से इसको सॉल्व करना है, कौन सी ट्रिक्स है और क्या-क्या है।
Let us discuss question number 1. Question number 1 मध्ये बघा काय दिलंय त्यांनी, द पाथ लेंथ सोल्युशन बघू नका. आणि दुसरी महत्वाची गोष्ट, जर, अ, कोणी माझ्याबरोबर सॉल्व्ह करत असतील विद्यार्थी, म्हणजे त्यांना वाटत असेल की सरांसोबतच हा क्वेश्चन पेपर सॉल्व्ह करायचा आहे, तर तुम्ही एक ब्लँक पेजेस आणि नोटबुक घेऊन बसा.
आणि क्वेश्चन जसा मी रीड करतोय ना तर त्याचं सोल्युशन तुम्ही बघू नका, फक्त क्वेश्चन रीड करा, व्हिडिओ पॉज करा आणि स्वतः सॉल्व्ह करून बघा. आणि जर ह्या पेपरमध्ये तुम्हाला चाळीसच्या वरती मिळाले, ठीक आहे, तर समजून जा तुम्हाला फायनल एक्झाममध्ये खूप भारी भेटणार आहेत. तुम्हाला जर तीस भेटले असतील, तुम्ही जर आता सॉल्व्ह करत असाल माझ्यासोबत, तीस जर भेटत असतील तर तो स्कोअर मी तुमचा पंचेचाळीसच्या पुढे घेऊन जाईन ॲश्युअर्ड, ठीक आहे. आणि जर तुम्हाला काहीच नसेल येत आणि तरी पण तुम्ही प्रयत्न करताय, तरी पण तुम्हाला एक चांगल्या स्कोअरपर्यंत कसं घेऊन जायचं ह्याची जबाबदारी माझी असेल. Anyways, the path length of oscillation of a simple pendulum of a length 1 metre. तर जेव्हा जब आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हो, ठीक है, तो वो टाइम पे देखो आपका एग्जाम ऑनलाइन है ऑफलाइन है, डिपेंडिंग करता है कि कहाँ से है. तो MHT-CET अगर ऑनलाइन है या जैसा भी है, ठीक है, ऑफलाइन है ऑनलाइन है जैसा भी है, तो आपको जो सॉल्व करने के लिए पेजेस दिए जाते हैं तो वहां पे आपको बहुत कुछ लिखना नहीं है. आप गिवन डेटा वापस नहीं लिखोगे अपने इसमें, इससे नुकसान होने वाला है आपका. आपको क्या करना है, उधर ही उधर ही देखना है एल कितना दिया है, डिस्प्लेसमेंट कितना दिया है, एंड अगर हैबिट नहीं हो रही तो फिर आप लिखो, अदरवाइज तो आपको डायरेक्ट करना है. Its maximum velocity is given by, तो वी मैक्स का डायरेक्ट फॉर्मूला देखो ना क्या होता है, v is equal to omega square root of a square minus x square, उसमें से एक्स जीरो कर दो आप तो v is equal to a omega. ये ए ओमेगा की वैल्यू मुझे मिल गई, लेकिन इसमें उन्होंने मुझे क्या दिया है, एल दिया है और मुझे टी नहीं पता है ना, तो बाकी की चीजें मुझे सॉल्व करनी है. तो इसके लिए देखो t is equal to two pi square root of L upon g, तो एल दिया है उन्होंने मुझे, और उसके बाद जी हमें पता होता है, तो टी का मतलब क्या होता है, omega is equal to two pi upon T, है ना, तो ए ओमेगा हमें नहीं पता था, so two pi upon T square root of g upon L, substitute करो वैल्यूज को, get the answer. So omega की वैल्यू पाई के बराबर है, और जो आपका एम्पलीट्यूड है तो वो है sixteen by two, that is a eight centimetre. So यहाँ पे क्यों 8 सेंटीमीटर लेना है, क्योंकि टोटल पाथ लेंथ है जो 16 दिया है, तो अगर आप ये कंप्लीट पाथ लेंथ 16 कंसिडर करते हो तो एम्पलीट्यूड जो होता है उसका आधा होता है. सो that's why आपका जो आंसर है 8 centimetre, V max A omega 8 pi centimetre. 30 second के अंदर ये क्वेश्चन हो जाना चाहिए, क्योंकि जो बाकी के क्वेश्चन है उसके लिए आपको टाइम देना पड़ेगा. अब velocity completely filled with water has it has holes A and B at a depth H and 3H from the top. अभी देखो कैसा है, यहाँ पे सपोज मेरे पास ऐसा एक वेसल है, ठीक है, और ऊपर मान लो पानी भरा हुआ है आपने, और इसको दो होल्स किए हैं ए और बी, ठीक है। तो ए जो है वो अगर आप देखते हो टॉप से एच हाइट पे है और दूसरा जो है वो थ्री एच हाइट पे है, तो एक एच हाइट पे और दूसरा थ्री एच हाइट पे, ठीक है। अभी hole A is a square of a side L and B is a square of a circle of a side R, है ना, रेडियस are. तो मतलब होल ए का जो ओपनिंग है वो स्क्वायर है, तो अगर कंप्लीट स्क्वायर अगर आप कर सकते हो तो एल स्क्वायर इतना एरिया में से लिक्विड बाहर आने वाला है, और बी जो है वो पाई आर स्क्वायर है ना, उसका एरिया देखो ना कितना है, तो उसमें से लिक्विड बाहर आने वाला है, ठीक है। और वाटर फ्लोइंग पर सेकेंड चाहिए हमें, वाटर फ्लोइंग पर सेकेंड, तो वाटर फ्लोइंग पर सेकेंड हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, आ, ये दिया है हमें, sorry, the water flowing out per second from both the holes is the same. Okay, तो दोनों का कंपेयर करना पड़ेगा। और ये जो स्क्वायर वाला जो एल है उसकी वैल्यू निकालनी है। बहुत आसान क्वेश्चन है, कैसे करना है देखो। इसमें देखो v square equal to U square plus two S, ये फॉर्मूला यूज किया है काइनेमेटिक्स का। तो जब भी वाटर आपका कंटेनर के अंदर स्टेशनरी है और लिक्विड कुछ भी बाहर नहीं आ रहा है तो उसकी वेलोसिटी होती है जीरो, तो इनिशियल वेलोसिटी आपकी हो गई zero. So v square equal to two A S, है ना, ये आपका बन गया। सो यहाँ पे एस जो है वो एच से रिप्रेजेंट कर रहे हो आप। So two G H, so v is equal to square root of two G H, ये आपका ए के लिए हो गया। एंड जो दूसरा है उसका जो हाइट जो दिया है उन्होंने वो थ्री एच दिया है, तो बी भी होगा square root of two G into three H. तो ये दो इक्वेशंस कैसे आए आपको अंदाजा लग गया अभी। अभी water flowing out from A equal to water flowing out from B, तो दोनों सेम है। सो वाटर फ्लो हम लोग कब बोल सकते हैं, एक एरिया में से कितनी वेलोसिटी से वो चीज जा रही है। तो velocity of A into area of A, velocity of B area of B, ठीक है, तभी जाके तो उसमें से पानी जाएगा। तो वी ए की वैल्यू लिख दो, वी बी की वैल्यू लिख दो, एरिया एल स्क्वायर और पाई आर स्क्वायर, बाकी की सारी चीजें तो आपको दे दी है उन्होंने, है ना। तो रीअरेंज करो इक्वेशन को, लेकिन यहाँ पे जब इक्वेशन को रीअरेंज करोगे तो केयरफुली करना। और फाइनल आंसर आपका आएगा L is equal to R pi raise to half and three raise to one by four. So यहाँ पे वन प्रिंट नहीं हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ऑप्शन is a सी। समझ रहे हो, सिंपल क्वेश्चन है ये। आपका जो फ्लूइड मैकेनिक्स है उसमें से ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री ट्रांजिस्टर के बारे में पूछा है, used as a common emitter amplifier. अभी ये देखो, अभी आप बोलेंगे सर ये तो मतलब, अ, सेमीकंडक्टर वगैरह पूरा पढ़ना पड़ेगा क्या, अगर नहीं टाइम है तो मत पढ़ो, लेकिन उसमें से मेजर चीजें आपको करनी है, जैसे कि डायोड क्या होता है, सारे टाइप्स डायोड के आपको मालूम होने चाहिए। उसके बाद इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स का बेसिक पता होना चाहिए, और एंड में जाके वो ट्रांजिस्टर है ना उसकी डायग्राम्स और फॉर्मूला वो भी अगर आपको पता है तो भी आपका काम बनने वाला है। तो यहाँ पे देखो ना, जिसको फॉर्मूला पता है उसका काम बन गया, जिसको फॉर्मूला नहीं पता है उसका काम खराब हो गया। So transistor is use as a common emitter amplifier with a load resistance two K, ठीक है, ये दिया है उन्होंने, लोड रेजिस्टेंस दिया है, मतलब आर एल की वैल्यू दिया है, input resistance is a one fifty, okay, R I की वैल्यू दी है, base current changed by 20 micro ampere, so IB की वैल्यू दी है which results in a change in a collector current by 1.5 milli ampere, IC दिया है, वोल्टेज गेन निकालना है। देखो भाई साहब, इससे सिंपल आपको वो पूछ ही नहीं सकते। आर क्या होता है आपका, वी अपॉन आई होता है, तो वी क्या होता है, R into I. So voltage gain equal to resistance gain into current gain. Resistance gain को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, R L upon R I, current gain को रिप्रेजेंट करते हैं delta I C upon I B. ये फॉर्मूला होता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड रट लो, ये कैसे आता है, क्यों आता है, इसके ज्यादा पीछे मत जाओ, लॉजिक मत लगाओ ज्यादा, जो फॉर्मूला है formula list as it is बनाओ, क्योंकि अभी इतना टाइम नहीं है कि आप डेरिवेशन करो, और एग्जाम में एक मार्क के लिए क्वेश्चन आने वाला है, तो उसका डेरिवेशन पढ़ते बैठने के लिए तो मतलब कुछ लॉजिक नहीं बनता। सब्स्टिट्यूट करो वैल्यूज को, get the answer, that is a thousand. Anyways question number three बन गया अपना। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, disc has a mass M, radius R दिया है आपको, how much tangential force, tangential force कितना लगाना पड़ेगा, Should be applied to the rim of the disc so to rotate with angular velocity omega in time t. Okay, तो डिस्क दिया है आपको, रेडियस आर दिया है, टेंजेंशियल फोर्स कितना लगाओगे आप? So alpha is equal to omega upon T, ये आपको दिया। अभी टेंजेंशियल फोर्स का फॉर्मूला जिसको पता है उसका काम बनेगा, जिसको नहीं पता है उसका नहीं बनेगा। एनीवेज थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ इसको मैं, सो that next page पे हम लोग मूव कर सकते हैं। उसके बाद वापस जूम इन करूंगा, चलो जूम इन करते हैं। Okay, so torque is equal to I alpha. Okay, तो फोर्स क्या होता है पता है क्या? यहाँ पे टॉर्क अपॉन आर होता है। टॉर्क क्यों पता है? यहाँ पे देखो फाइनल इक्वेशन देखो आप पहले। टॉर्क का मतलब होता है magnitude of moment of a couple which is forming, magnitude of a moment of a couple जिसको टॉर्क बोलते हैं, which is equals to magnitude of one of the force forming couple into perpendicular distance. So force क्या होता है? टॉर्क अपॉन डिस्टेंस होता है। So that's why torque upon R, ये चीज बन गई। अभी हमारे पास अल्फा की वैल्यू हम लोग ने इक्वेशन से निकाल ली। अभी हमारा काम ये है कि टाउ की वैल्यू निकालो, तो टॉर्क भाव को इधर हम लिख सकते हैं और बाकी का काम हम कर सकते हैं। Anyway, so torque is equal to I alpha, ठीक है। तो डिस्क है, so M R square upon two omega upon T alpha की जगह पे लिख सकते हो, रीअरेंज करो इक्वेशंस को, ठीक है। और फाइनल आंसर आपको मिल गए, एक आर एक आर कट हो जाएगा। So M R omega upon two T, simple question, इसमें ज्यादा दिमाग लगाना नहीं है, बेसिक फॉर्मूला पता है, आंसर आने वाला है। Question number five, circular coil carrying current I. Okay, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है because magnetic field effect of electric current में से सर्कुलर कॉइल में से करंट जाता है, उसके ऊपर क्वेश्चन आता है। देखो सर्कुलर कॉइल में से अगर करंट जाता है तो उसके सेंटर में मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा और एक्सिस में मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, उसके फॉर्मूले रट लो। सिंपल फॉर्मूला है, इसका डेरिवेशन भी बता सकते हैं लेकिन जरूरत नहीं है अभी आपको। A circular coil carrying a current I has a radius R, magnetic field at center is a B. What is the distance from the center along the axis of the same coil? Magnetic field will be, ठीक है, तो बी अपॉन एट होना है, तो सब कुछ दे दिया है आपको। तो सबसे पहले सेंटर में क्या होता है, mu naught upon two N I upon R, ये इसका फॉर्मूला है, तो ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला यूज किया। और एक्सियल पॉइंट अगर आप लेते हो ना तो ये फॉर्मूला रट लो, mu naught N I R square upon two R square plus x square raise to three by two. आप बोलेंगे सर रटे कैसे, पांच बार लिख दो, एक नोटबुक अगर आपके सामने तो चार पांच बार लिख दो, ये दो फॉर्मूला आपका बन गया, ठीक है। और नहीं भूलते हो आप ये एग्जाम में, टेंशन मत लो आप, ठीक है। आप बोलेंगे एग्जाम में भूल जाएंगे तो नहीं भूलते हैं, ट्रस्ट my words, ठीक है, क्योंकि लास्ट मोमेंट में आप जो जो याद करना स्टार्ट करते हो, because ये तो आपने अभी लिखा है, एक्चुअल एग्जाम आएगा तब तक तो आठ दस बार आपका रिवाइज हो जाएगा, और अभी चार पांच बार लिखा है तो चौदह पंद्रह बार अगर आप कोई भी चीज लिख रहे हो या उसके ऊपर देख रहे हो तो वो गलत नहीं होती है। और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में तो किया तो होगा या इलेवन स्टैंडर्ड में किया होगा, mu naught N I R square upon two R square plus x square raise to three by two, जिसको आता है उसको रटने की जरूरत नहीं है, अपने आप हो जाता है, जिसको नहीं पता उनके लिए ये सब बता रहा हूँ। सो बी एक्सिस की वैल्यू आपको बी अपॉन एट दे दिया है उन्होंने। सो ये दो इक्वेशन को सबसे पहले कंपेयर करना है आपको। एनीवेज क्योंकि आपको दिया है उन्होंने सेम दिया है, मतलब सेंटर का और एक एक्सिस के पॉइंट का सेम दिया है, तो इसके लिए आप कंपेयर कर रहे हो। अदरवाइज बोलेंगे आप सर येड़े झाले क्या तुम कंपेयर काय को कर रहा है, ठीक है। तो एनीवेज यहाँ पे देखो mu naught N I cut cut हो जाएगा, और ये कट होने के बाद आपको एक बड़ा चौड़ा सा इक्वेशन मिलेगा। अब ये जो R square plus x square raise to three by two ये सब जो चीजें हैं उसको वैसे ही रखो, बाकी की सारी इक्वेशंस पहले आप रीअरेंज कर लो और उसके बाद ये पावर्स को ट्रांसफर करो। इसको कुछ सॉल्व वगैरह नहीं करना है आपको, ये सिर्फ दिखने के लिए बड़ा दिख रहा है लेकिन ये नहीं। So x equal to square root of three R. So anyways, so that is your answer, option is B है ना। यस, क्वेश्चन फाइव का आंसर हो गया option B. Let us discuss question number 6. Light waves of intensities I1 and I2 having same frequency pass through the same medium at a time in the same direction and interfere. Interfere. Sum of a minimum and maximum intensities आपको निकालना है, इंटरफेरेंस एंड डायफ्रैक्शन। आपका वेव ऑप्टिक्स का ये क्वेश्चन एकदम सिंपल है, इसमें सिर्फ फॉर्मूला लगाना है और आंसर लेके आना है। तो बोला क्या है, टू लाइट वेव्स दी है, intensities I one I two, same frequency, pass through the same medium at the same time, एक मीडियम से ही जा रहे हैं, एक टाइम से ही जा रहे हैं, सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं और इंटरफेयर हो रहा है। तो अगर ऐसा है तो मिनिमम एंड मैक्सिमम इंटेंसिटीज कितना है, amplitude square root of I one and I two, ये आपका एम्पलीट्यूड की वैल्यू हो गई। तो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड कब होता है, दोनों का एडिशन। मैक्सिमम इंटेंसिटी कब होती है, इंटेंसिटी स्क्वायर ऑफ एम्पलीट्यूड होता है, proportional to square of amplitude. So that's why square root of I one plus I two का स्क्वायर लिखा है। मिनिमम एम्पलीट्यूड ये होता है और उसका इंटेंसिटी स्क्वायर कर दो। आप बोलेंगे आपको कैसे पता, ये स्टैंडर्ड लिस्ट ऑफ फॉर्मूला जो आपने बनाया होगा ना उसमें ये फॉर्मूला होगा, होना ही चाहिए क्योंकि टेक्स्ट बुक में दिया है उन्होंने। ठीक है, अभी मैं आपको टेक्स्ट बुक नहीं पढ़ा सकता बिकॉज इतना टाइम तो हमारे पास है नहीं। मेरा ये वीडियो का पर्पज यही है कि आपको क्विकली मैं क्वेश्चन पेपर किस तरह से आते हैं, कैसे आते हैं और फॉर्मूलेज अगर आपके पास है तो उसको कैसे टैकल करना है। ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपको बोर्ड में भी पूछते हैं। So I minimum plus I maximum पूछा है तो इसमें मुझे नहीं लगता कुछ दिक्कत होनी चाहिए। दोनों को स्क्वायर करना है, ऐड करना है, करके कर सकते हो ना। तो two square root of I one plus I two बन गया question, option B. So question six हो गया। क्वेश्चन सेवन देखते हैं, देखते हैं किसको आता है। Alternating voltage E 200 square root of 2 sine of 100 t volt is connected to 1 microfarad capacitor through AC ammeter. The reading of ammeter is. जो बच्चे मेरे साथ सॉल्व कर रहे हैं उनको सॉल्व करना है, आप सिर्फ वीडियो मत देखो, आपको ज्यादा फायदा तभी होगा जब भी वीडियो पॉज करके आप, आप अपना दिमाग लगाना स्टार्ट करो, ठीक है। या फिर आप 2018 का पूरा क्वेश्चन पेपर लो, पूरा सॉल्व करो, उसके बाद सोल्यूशन देख सकते हो। लेकिन अगर आपका कुछ भी नहीं पढ़ाई की हुआ है और आप थोड़ा सा कॉन्फिडेंट फील नहीं कर रहे हो, आप मेरे साथ पूरा वीडियो देख लो, कोई दिक्कत नहीं, वो भी चलेगा। That is also part of strategy. तो ई की वैल्यू दी है आपको, E is equal to E naught sine of omega T, ये स्टैंडर्ड इक्वेशन है, तो ओ, ई नॉट मिल गया हमें, ओमेगा मिल गया हमें। कैपेसिटर की वैल्यू दी है, AC ammeter, reading of ammeter, reading of ammeter मतलब ना आपको आई की वैल्यू निकालनी है, करंट निकालना है ना। ओके, तो करंट कैसे निकालेंगे देखते हैं अभी। ओके, यहाँ पे कैपेसिटर दिया है आपको, तो कैपेसिटर के कुछ इक्वेशन वगैरह दिख रहा है क्या आपको? थोड़ा दिमाग लगाओ ना, सिंपल क्वेश्चन है, सोल्यूशन दिखाऊंगा तो बोलेंगे सर एवढं सोपा होता, ठीक है। एनीवेज चलो, is equal to E naught sine omega T, तो ओमेगा हंड्रेड सी दिया है आपको, वापस जूम कर लेते हैं इसको। एनीवेज चलो, सी की वैल्यू टू माइक्रो फैराड है, so two into ten raise to minus six है, ये टू मिस आउट है यहाँ पे। Capacitive reactance X is one upon omega C, तो आपने कैपेसिटिव रिएक्टेंस निकाला, आई की वैल्यू है ई अपॉन एक्स सी, है ना, ई अपॉन आर होता है, लेकिन ये रिएक्टेंस आपको लिखना पड़ेगा एसी सर्किट में। तो ई की वैल्यू लिखी, एक्स सी की वैल्यू लिखी, सो I equal I आपको मिल गया, लेकिन ये आई की इक्वेशन में I naught sine omega t, तो आई नॉट की वैल्यू मिल गई और I R M S ultimately आपको निकालना था which is I naught upon root two, so twenty milli ampere. Anyway question करने के लिए कभी कभी 60 सेकंड इतना टाइम जाता है, लेकिन जाने दो क्योंकि कुछ क्वेश्चंस जो है वो आपके 30 सेकंड के अंदर भी हो रहे हैं और कुछ सेकंड आपने कुछ क्वेश्चन स्टार्टिंग में ही आपने डायरेक्ट भी कर दिए थे, तो जहां जहां पे 60 सेकंड लग रहा है लगने दो, लेकिन वैसे कम क्वेश्चन होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर 8 देखो, मतलब लाइक 40 सेकंड के अंदर हो जाना चाहिए। कभी भी आपको ऐसा नेटवर्क देते ना, आपको पूछा है कि 15 ओम रेजिस्टेंस में से कितना निकालना है, करंट निकालना है, तो देखो ये व्हीटस्टोन नेटवर्क है क्या, पहले चेक करना है आपको। तो बैलेंसिंग कंडीशन देखो, this resistance upon this resistance has to be equal to this upon this, so 15 upon 20 has to be equal to 3 upon 4 है क्या, तो 15 अपॉन 20 कितना होता है, 3 बार 4 which is equal to 3 by 4 है, तो इसका मतलब बैलेंसिंग कंडीशन है, तो ये गैल्वेनोमीटर को हटा दो, मतलब इसमें से कुछ करंट जाएगा नहीं। अभी ये 2.1 एम्पियर इधर से जा रहा है, तो पहला इधर I1 जाएगा, इधर I2 जाएगा, और यही I1 वापस सी में से आगे फॉरवर्ड होगा और यहाँ से I2 यहाँ से सी में से आगे फॉरवर्ड होगा। So total I 2.1 equal to I one plus I two, और I one की जगह पे क्या लिख सकते हो, V is equal to I R होता है, तो I is equal to V into R लिख सकते हो ना, है कि नहीं, तो लिखो ना। चलो, सो I one into eighteen ये पूरा ऐड कर दिया, या फिर ऐड, हाँ देखो ना यही तो बोल रहा था, which equal to I two into twenty four, तो three I one equal to four I two, so I two की वैल्यू निकाली, so I one plus I two equal to two point one, तो ऐड करो सब्ट्रैक्ट करो, खत्म हो गई बात। सो, अभी इसमें ना केयरफुली ये करना है कि I one निकालने बोला है, आई टू निकालने बोला है, ठीक है, क्योंकि आपको शायद दोनों आंसर देंगे, 2.1 भी दिया है कि उन्होंने नहीं दिया है, चलो अच्छा है। Anyway, so 1.2 is answer. Question number 9 देखते हैं, angle made by incident ray. देखो इसका क्या है, अगर ये एक सरफेस है मेरे पास और यहाँ से लाइट आके ये सरफेस के ऊपर गिरती है और ऐसे रिफ्लेक्ट होके जा रही है, तो ये नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाती है ना उसको बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। लेकिन रिफ्लेक्टिंग सरफेस के साथ जो एंगल बनता है ना उसको बोलते हैं ग्लैंसिंग एंगल, जिसको थीटा जी से आप रिप्रेजेंट कर सकते हो। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट पिछले साल का जो आपका चैप्टर है उसके पहले पेज के ऊपर पहली डायग्राम है, डायग्राम जाके देख लेना। Let me zoom out. Question number 10, in a non uniform circular motion the ratio of tangential to radial acceleration, ये उनका फेमस है, पता, पता नहीं उनको क्यों पसंद आता है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन और रेडियल एक्सेलरेशन को सॉल्व करना। So non uniform circular motion ratio of tangential to radial acceleration is R radius of a circle, V speed of a particle, alpha angular acceleration. So A T tangential R alpha A R V square upon R, formula है, सब्स्टिट्यूट करो, गेट द आंसर। 30 सेकंड के अंदर ये क्वेश्चन हो जाना चाहिए आपका। सो ऑप्शन सी, ओके। तो अभी तक 10 क्वेश्चंस हो चुके हैं और 10 क्वेश्चन होने के बाद इमीडिएटली ओएमआर शीट, अगर ऑफलाइन है तो ओएमआर शीट भरना पड़ेगा, ऑनलाइन है तो टिक कर दो उधर ही, और देखो चेक भी करो कि जो टिक कर रहे हो वहां पे फाइनल इसमें जा रहा है या नहीं जा रहा है, ठीक है। तो चलो अच्छा है। क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर देख के याद आना चाहिए। Numerical aperture of a microscope is increased then it's, अगर आप एपर्चर को इंक्रीज कर रहे हो, ठीक है, तो उसका जो लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन होता है वो डिक्रीज होता है। ये पता कैसे चलेगा, उसका फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला यूज करो, इनवर्स प्रोपोर्शन में होगा तो इनवर्स प्रोपोर्शन में होने की वजह से लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन डिक्रीज हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 12, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन क्या होता है, ठीक है, तो amplitude remains constant but frequency changes, ठीक है। एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में ना हमेशा एक चीज ध्यान में रखो आप, एम्पलीट्यूड चेंज होता है, that's why उसको एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन बोल रहे हैं, ठीक है। तो कांस्टेंट कैसे रहेगा, तो ऑप्शन ए सीधा डिलीट हो गया, एम्पलीट्यूड फ्रीक्वेंसी दोनों चेंज नहीं होंगे तो ये भी डिलीट हो गया, both amplitude and frequency change, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन तो फ्रीक्वेंसी के बारे में भाई साहब क्यों बात कर रहे हो, ठीक है, डिलीट कर दो, तो सी और बचा एक ही D. Amplitude of the carrier changes according to information of signal, तो कुछ क्वेश्चन स्मार्ट गेस भी करने होते हैं आपको, तो D is the correct answer. देखो ना नाम से ही पता चल रहा है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन, तो एम्पलीट्यूड को ही चेंज कर रहे हैं, है ना। अभी बहुत सारी जगहों पे ऐसा कुछ अगर ऐसा आता है तो आप अपना हवा में गेस मत मारो, हाँ इसका है तो इसकी वजह से ऐसा है, नहीं, मुझे थोड़ा पता है, आपने भी रीड किया होगा तो उसके हिसाब से हम गेस कर सकते हैं। Question number 13, MZ magnetization of a paramagnetic sample, B external magnetic field, T absolute temperature, C Curie constant, Curie law in magnetism के हिसाब से करेक्ट रिलेशन कौन सा है। ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना है, ये फॉर्मूला लिस्ट में होगा, तो जिसने एक लिस्ट बनाया उसके पास ये होगा। So M Z is equal to C B upon T, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूला है, इसको सॉल्व नहीं करना है, डायरेक्ट आंसर चिपका के आना है आपको। क्वेश्चन नंबर 14, ये हमेशा मैं बोलता हूं कि आपको ये करके ही जाना है इक्वेशन, ये क्वेश्चन हमेशा ये लोग पूछ रहे हैं। Electron of a stationary hydrogen atom jumps from fourth energy to ground level, है ना, तो मतलब आपको P की वैल्यू 4 दी है, ग्राउंड लेवल N की वैल्यू 1 दी है, है ना। Velocity that proton acquired as a result of electron transition will be H Planck's constant, R Rydberg constant, M mass of a photon. So 1 upon lambda R 1 upon n square minus 1 upon p square. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, 1 अपॉन लैम्डा की वैल्यू निकाल के रखनी है। क्यों, आगे बताते हैं। E is equal to H nu होता है, है ना, क्योंकि आपको दिया है velocity that the photon require as a result of electron transition will be, तो सी की वैल्यू निकालनी है आपको। तो सी की वैल्यू निकालने के लिए आपके पास देखो ये चैप्टर की अच्छी बात यह है कि दो तीन ही फॉर्मूले और उसके ऊपर ही क्वेश्चन आता है। मतलब अगर आप दूसरे चैप्टर देखो तो फॉर्मूला की लिस्ट बड़ी है और उसमें से एक आध दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है, लेकिन ये चैप्टर की खासियत ये है कि एक ही फॉर्मूला है, एक दो ही फॉर्मूले उसके ऊपर ये कंसिस्टेंटली पूछते जा रहे हैं। तो भाई उनको thank you बोलो कि भाई ठीक है, हमको ज्यादा परेशान नहीं कर रहे हो। तो energy equal to H nu और न्यू के जगह पे आप सी अपॉन लैम्डा लिख सकते हो, ये फ्रीक्वेंसी होती है ना, तो एच सी है ना, और लैम्डा वन अपॉन लैम्डा क्या है आपका आर फिफ्टीन आर बाई सिक्स। तो यहाँ पे देखो एनर्जी एमसी स्क्वायर भी होता है, है ना, E equal to MC square, आपला आइंस्टाईननी साहेबांनी एकदम मोठं इक्वेशन दिलेलं आहे equal to MC square सरांचं। So H C R fifteen by sixteen, तो सी स्क्वायर की वैल्यू देखो, रीअरेंज करो, गेट the answer, ठीक है। So correct option is a D. Let me zoom out.
Metal wire of a density rho floats on a water surface horizontally. If it is a not to sink in a water then maximum radius of a wire is proportional to, ठीक है, अभी radius of a wire proportional to ये चीज को आप कैसे निकालोगे? तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि density rho floats on a water, ठीक है, if not to sink, अब ये डूब नहीं रही है, then the maximum radius of a wire is proportional to कितना होना चाहिए। अभी देखो ना, ये क्वेश्चन सरफेस टेंशन से, अब ये ना एक पतली सी लकड़ी लो आप और पानी के ऊपर डालो, वो डूबेगी नहीं, या छोटी सी पिन लो, पिन सुई बोलता ना, तो उसको पानी के ऊपर रखो तो वो ना नीचे नहीं जाएगी। क्यों? क्योंकि वो फ्लोट हो रही है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि वो फ्लोट हो रही है या क्या? ठीक है, तो सरफेस टेंशन, तो हमारे पास सरफेस टेंशन का फॉर्मूला होता है force on a length, force upon length, ये सरफेस टेंशन का फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, force is equal to surface tension into length, तो फोर्स के इक्वेशन को कंपेयर करना है, ठीक है। तो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, एम इंटू जी, बराबर, यहाँ तक क्लियर है, ओके। तो पहला इक्वेशन देखो अभी, एम इंटू जी, तो मास निकालना है ना सबसे पहले। मास क्या होता है, density equal to mass upon volume, है ना। तो छोटी सी वायर है तो डेंसिटी तो मिल गई, और वॉल्यूम क्या होता है, pi r square into L, तो ये बन गया मेरा पहले मास इंटू जी और equal to length into surface tension T, समझा। तो ये जो एल इंटू टी है ना वो फोर्स है, और यहाँ पे ये जो है ना ये भी फोर्स है, या वेट आप बोलो एम जी एम जी जो भी है, आपको समझना है समझ लो। तो यहाँ पे आर निकालना है, अभी क्या बचा, रीअरेंज करो, get the answer. So R is equal to square root of T upon pi rho g. Let us discuss question number 16। Question number 16 आपका एग्जाम में थोड़ा सा टाइम लेगा, तो अगर आप चाहते हो तो ऐसा बड़ा अगर क्वेश्चन कुछ है तो आप ये स्किप कर सकते हो, या फिर अगर आपको इसके फॉर्मूला के ऊपर थोड़ा सा अगर कॉन्फिडेंस है तो आप प्रोसीड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। चलो let us see, sphere of a mass M moving with a velocity v, ठीक है, collide head on one other sphere of a same mass जो रेस्ट में, तो मतलब एक मास है मेरे पास जो रेस्ट में है, दूसरा आके इसके ऊपर कोलाइड करता है। The ratio of a final velocity of the second sphere to the initial velocity of the first sphere is कितना है, और यहाँ पे inelastic kind of a collision आपको देखना है। तो देखो ना, मतलब आ, एक मास आके दूसरे के ऊपर टकरा रहा है तो दूसरा आगे मूव करेगा, पहला रेस्ट पे आने की कोशिश करेगा, तो पहले की वेलोसिटी और दूसरे की वेलोसिटी में क्या फर्क है ये आपको चेक करना है। तो एनीवेज कोएफिशिएंट ऑफ रिस्टिट्यूशन जो है वो इनइलास्टिक है, ऐसा आपको दिया गया है। सो let us discuss कि ये क्वेश्चन क्या है। सो, यहाँ पे कभी-कभी कुछ स्टैंडर्ड फॉर्मूलाज भी होते हैं जहां पे केसेस होते हैं, मतलब जब भी दोनों कोलाइड करते हैं और अपोजिट डायरेक्शन में मूव करते हैं, दोनों कोलाइड करते हैं सेम डायरेक्शन में मूव करते हैं, एक ऑब्जेक्ट रेस्ट में होता है दूसरा हिट करता है, तो पहल, पहले की वेलोसिटी से दूसरा मूव करने की कोशिश करता है, तो उसका एक ना टेबल बना लो आप, तो वो टेबल में अगर ये फॉर्मूला आपका मैच हो रहा है ऑप्शंस, तो आपका काम बन गया, अदरवाइज आपको पूरा सॉल्व करना पड़ेगा। तो स्फेयर का तो जो पहला पार्ट है हम लोग ने देख लिया, मास एम जो मूव कर रहा है और दूसरे को हिट कर रहा है, final velocity to the initial velocity of first pair देखना है, तो coefficient of restitution V two minus V one upon V one minus U two ऐसा होता है। आपको we two upon we निकालना है। तो एनीवेज देखते हैं, so U one initial velocity U one पहले की है वी और जो फाइनल वेलोसिटी जीरो, देखो ना पहले पहला वाला मेरा स्फीयर you one velocity से मूव कर रहा है और हीट जब भी करेगा उसके बाद वो रुकेगा, मतलब फाइनल वेलोसिटी उसकी होगी जीरो, ठीक है। तो ई की वैल्यू होगी V two minus V one upon V, so V two upon V minus V one upon V, मतलब ये जो इक्वेशन है इसको थोड़ा सा सेपरेट किया है। लॉ ऑफ कंजर्वेशन क्या बोलता है, एम इंटू वी मतलब वेलोसिटी जो है which is equal to M V one plus M V two, इसके बराबर होना चाहिए, तभी जाके आपका इक्वेशन सॉल्व होगा। So v is equal to V one plus V two, rearrange करते हैं इक्वेशन को, तो ये v left, left side से राइट साइड पे लेके आओ, डिवाइड करो, so one equal to V one upon V plus V two upon V, so V one upon V equal to one minus V two upon V, तो ये इक्वेशन जो है वन में सब्स्टिट्यूट करो तो आपको ई की वैल्यू मिलेगी। Final answer representation, uh, uh, final answer जो होगा that will be V two upon V equal to E one plus one upon two. तो ये है आपका फाइनल आंसर। I hope कि आपको समझा, टफ नहीं है, ये आपको दो फॉर्मूलाज पता होना चाहिए, सबसे पहला कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, उसके बाद कंडीशन पता होना चाहिए कि क्या कंडीशन है, तभी जाके आपको ये क्वेश्चन मिल सकता है। Conservation of linear, conservation of momentum अगर नॉन इलास्टिक है तो उसके लिए क्या होगा वो पता होना चाहिए, इक्वेशंस आपको सब्स्टिट्यूट करने हैं। क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं, आसान क्वेश्चन है कंपेरेटिवली। क्वेश्चन नंबर 16 थोड़ा सा टाइम, टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है बहुत सारे बच्चों के लिए, तो अगर इसे बड़े क्वेश्चन है ना तो एंड में करो, ज्यादा टाइम उसके ऊपर सब्स्टिट्यूट मत करो, क्योंकि ये जानबूझ के ऐसे लंबे क्वेश्चन डालते हैं सो that आपका टाइम यूज हो उसमें और, uh, यस आपके ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट ना हो, ऐसा उनका टैक्टिक होता है। तो कभी-कभी होता है ना, क्रिकेट खेलते हो आप तो सारे बॉल्स आप नहीं हिट करते हो, बैट्समैन देखो ना बाउंसर है तो छोड़ देता है, अगर 20-20 है तो उसमें वो ट्राई करता है लेकिन उसमें आउट होने की संभावना भी होती है, तो एक का दूसरा बॉल आप छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। For a particle performing linear SHM its average speed over one oscillation, एक ऑसिलेशन का मतलब क्या होता है, मीन पोजीशन से स्टार्ट होकर एक्सट्रीम पोजीशन पे जाएगा, वापस मीन पोजीशन आएगा, लेफ्ट एक्सट्रीम पे जाएगा और वापस मीन पोजीशन पे आएगा, ठीक है, तो ये होता है। तो अगर ए है एम्पलीट्यूड तो टोटल जो उसने एवरेज कवर किया है that is a four A, और टोटल टाइम जो होगा ये फ्रीक्वेंसी दी है आपको, तो one upon M will be total time. Average speed क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ये बच्चे क्वेश्चन भी कर सकते हैं। So B is the correct option. Let me zoom out. Okay, question number 18 दिया है आपको, आइडियल ट्रांसफार्मर कन्वर्ट करता है 220 volt AC to 3.3 kilo volt AC to transmit a power of 4.4 kilo volt, ठीक है, तो ऐसा दिया आपको। Primary coil has a 600 turns, number of turns दिया है, ऑल्टरनेटिंग करंट सेकेंडरी में कितना होगा ये आपको पता होना चाहिए। एनीवेज तो इसका एक बेसिक चीज है, वीपी आपको दिया है, वीएस की वैल्यू आपको दी है सेकेंडरी का, ओके, मतलब प्राइमरी से सेकेंडरी में ही कन्वर्ट होगा। एनपी दी है आपको, पी की वैल्यू दी है, तो P is equal to V S into I S होता है। Substitute the values, get the answer. 30 second के अंदर ये क्वेश्चन हो जाना चाहिए, इसमें आपको ज्यादा टाइम नहीं लगा रहा है। सिंपल क्वेश्चन है ये, टेक्स्ट बुक में भी ऐसे क्वेश्चन है आपको मिल जाएंगे, नहीं तो जो प्रैक्टिस के लिए आप किताबें यूज कर रहे हो वेरियस पब्लिकेशंस की, तो उसमें भी आपको ये प्रैक्टिस में भी एमसीक्यूज मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 19, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, R is equal to rho L upon A, ये फॉर्मूला यूज करना है। पहले देखते हैं क्वेश्चन क्या है। Conducting wire has a length L one and diameter D one. Okay, after stretch किया, इसकी लेंथ हो गई एल टू, डायमीटर हो गया डी टू, तो resistance is before and after क्या होता है? So R is equal to rho L upon A, है ना। तो जो रेजिस्टेंस है आपका, तो वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है? लेंथ और ए के ऊपर दिख रहा है ना हमें। लेकिन एरिया क्या होता है? Pi D square upon four. So आपके पास वॉल्यूम है area into length. So L one की वैल्यू हो गई volume upon A one. So R one upon R two is equals to, ये इक्वेशन देखो चेंज करना है इसे। So L one upon A one into A two upon L two, ये पहले डिवाइड था, ये ऊपर गया है, सो दैट्स वाई ऐसा इक्वेशन आया। So L one upon L two, A two upon A one. So L one upon L two, A two के जगह पे आप क्या सब्स्टिट्यूट कर सकते हो, ये देखो, ये D two square upon D one square. अब ये पाई फोर जो है वो तो ऊपर और नीचे कट होने वाला है, तो इसके लिए वो लिखा ही नहीं उन्होंने। ओके, स्मार्ट है वो लोग भी। सो एनीवेज, सो देखते हैं एल वन की जगह पे क्या लिख सकते हो, V upon A one, L two की जगह पे ए टू अपॉन वी, नीचे लिखा है लेकिन ऊपर जाने के बाद ऐसा होता है, तो वी वी कट हो जाएगा, D two square upon D one square. Rearrange करो इक्वेशंस को, so D two raise to four upon D one raise to four. So that is the final answer. So ये टिक करोगे तो केयरफुली टिक करना। Question number A simple question है, ये ज्यादा टफ नहीं है, बच्चों वाला क्वेश्चन ही है। क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। ये मैं हमेशा बोलता हूँ आपको कि करके ही जाना है, ये अगर नहीं करो तो आप गधे हो। Molar specific heat of an ideal gas at constant pressure, CP CV दिया है आपको, कांस्टेंट वॉल्यूम के लिए सीवी दिया है, R is universal gas constant, तो ratio of CP to CV पूछा है, इज अ गैमा, तो सीवी की वैल्यू निकाल ली। अरे ये क्या पूछ रहा है आप, सीपी अपॉन सीवी गैमा दिया है आपको, है ना। So CP minus CV upon CV, so which is equals to gamma minus one upon one. Okay, so anyways ये फॉर्मूला होता है भाई। Okay, so R upon C V equal to gamma minus one. अभी ये क्यों करना है इतना सब, क्योंकि हमें आर के टर्म में इक्वेशन को लेके आना है। तो सी पी माइनस सी वी अगर आप करते हो तो ऊपर आपको आर मिल जाएगा, तो दैट्स वाई इतना सब किया है उन्होंने। So anyways R upon C V equal to gamma minus one, so C V की वैल्यू हो गई R upon gamma minus one. So question 20 done, ठीक, most important. Question number 21, capillary tube having area of a cross section A, water rise होता है एक हाइट तक, cross sectional area reduce to A by nine, so rise निकालना है। So S is equal to two T cos theta upon R rho g, है ना, ये फॉर्मूला है। तो इसमें रिस्पेक्टिव वैल्यूज आप सब्स्टिट्यूट करो, get the answer. Let me zoom out, next page पे जाते हैं।
So H is equal to two T cos theta upon R rho g. So H is inversely proportional to R होता है, तो A is equal to pi r square हो गया आपका। So H one R one equal to H two R two. So यहाँ पे अगर आप देखते हो ये इक्वेशन से आपको पता चलेगा R is square root of A is directly proportional to R. तो यहाँ पे H one upon H two is R two upon R one, तो square root of A two upon A one है ना। तो यहाँ पे आपको जो प्रीवियस केस में जो केस दिया है उसके हिसाब से आप लिख सकते हो। तो A by nine upon A cut कर दो वन बाई थ्री, ठीक है, यही दिया है ना। जूम आउट करके देख लेते हैं एक बार क्या दिया है। Question twenty one, yes, A by nine दिया था, वो जी गलती से वहां पे प्रिंट हुआ है, तो ये आप ध्यान में रख लेना। एनीवेज ये देखो, ये गलती से जी है, वो नाइन है। Question number twenty two, forward biased अगर है मेरे पास तो पीएन जंक्शन डायोड क्या होता है। सपोज यहाँ पे मेरे पास एक पीएन जंक्शन डायोड है, ये मेरा पी एरिया है और बाजू में एन एरिया है और बीच में डिप्लेशन लेयर होता है। अभी पॉजिटिव अगर आप पॉजिटिव बैटरी के साथ कनेक्ट करते हो और नेगेटिव नेगेटिव के साथ कनेक्ट करते हो तो पॉजिटिव की वजह से यहाँ पे जो डिप्लेशन लेयर है ना ये पुश होगी और नेगेटिव की वजह से यहाँ पे भी पुश होगी। तो ओवरऑल डिप्लेशन लेयर आपकी कम हो, होगी और एक पॉइंट ऐसा होगा कि डिप्लेशन लेयर नहीं रहेगी। तो इसके बाद अगर डिप्लेशन लेयर नहीं है तो पूरा करंट फ्लो होने वाला है आपका, तो क्लोज स्विच के जैसा वो एक्ट होगा। So question number twenty two answer is a D. An alternating electric field of a frequency nu is applied across the D's, ठीक है, ऑफ साइक्लोट्रॉन। तो साइक्लोट्रॉन का स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूला आपको यूज करना है। देखो ये साइक्लोट्रॉन क्या होता है, ऐसे दो डीज होते हैं, ठीक है, और ऊपर से ऐसा एक मैग्नेटिक फील्ड होता है जो आप बार मैग्नेट्स यूज करके एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड यूज करते हो, और एक जो डी होता है और जो दूसरा डी होता है उसको यूज करके एक एसी करंट या फिर एसी सोर्स उसको दे देते हैं, सेंटर से एक चार्ज एक्सेलरेट करवाते हैं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों होते हैं यहाँ पे, ठीक है। The operating magnetic field B is used and kinetic energy of proton beam produced by it are respectively. तो काइनेटिक एनर्जी निकालनी है हमें। तो यहाँ पे देखो Q V B sine theta ये आपका फॉर्मूला होगा which is equals to M V square upon R, ठीक है। अभी ये क्यू यूज किया है उन्होंने, क्यू की क्यू वी, अगर आप चार्ज एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हो तो उसका जो इक्वेशन होता है एफ का equation force is equal to, तो वो Q V B sine theta के बराबर होता है। और यहाँ पे motion of a particle and magnetic field अगर एक दूसरे को 90 डिग्री है तो थीटा की वैल्यू 90 डिग्री तो साइन थीटा 1 होता है। So Q V B sine theta, लेकिन यही जो फोर्स है that gives centripetal force के लिए तभी जाके वो सर्कल में मूव करेगा आपका particle, that's why M V square upon R लिखा है। तो अभी दिक्कत क्या है भाई, रीअरेंज करो, खत्म करो answer. So M V upon E R, V के जगह पे आप क्या लिख सकते हो, आर ओमेगा लिख सकते हो, तो आर आर कट हो जाएगा। So M into two pi nu, ये फ्रीक्वेंसी है, क्यू के जगह पे ई लिखा है, so two pi M V upon E. So kinetic energy की वैल्यू क्या होगी, half of M V square max. So M V max की जगह पे आर ओमेगा स्क्वायर लिख सकते हो। So half of M R omega के जगह पे आप लिख सकते हो टू पाई न्यू का whole square, so four pi square nu square आएगा यहाँ पे। सो रीअरेंज करना था, आंसर लेना था, खत्म हो गई बात। सो काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू हो गई two pi R square nu square जो भी है देखो हम्म, कौन सा है भाई? ए वाला है, ए वाला है। ओके चलो, कभी-कभी ऐसे टाइप के क्वेश्चन में ना अगर आप बी भी निकाल देते हो और सिर्फ बी चेक करो यहाँ पे, तो भी आपका आंसर होगा, काइनेटिक एनर्जी निकालने की जरूरत भी नहीं होती है। समझ रहे हो आप? तो थोड़ा स्मार्टली खेलो। So ray of a light incident on a normally on a glass slab of a thickness 5 centimetre, refractive index 1.6 दिया है। तो ये जो ग्लास स्लैब है उसका थिकनेस है 5 सेंटीमीटर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.6। टाइम पूछा है आपको, टाइम है ना, तो टाइम कैसे निकालोगे आप? तो यस, थिकनेस दिया है और म्यू दिया है। So time taken to travel by a ray from source to surface of a slab is the same to travel through the glass slab. Okay, तो सोर्स टू सरफेस, सोर्स से लेके सरफेस तक जितना टाइम लगता है उतना ही यहाँ से यहाँ तक लगता है। तो एनीवेज ये क्वेश्चन कैसे करोगे? म्यू क्या होता है? Mu is equal to V one upon V two होता है ना, हाँ ना, तो उसके हिसाब से वी इज इक्वल टू क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो उसके हिसाब से आप ये क्वेश्चन को टैकल कर सकते हो। तो थिकनेस दिया है आपको, म्यू दिया है, तो D is mu into T, substitute the value, get the answer. इतना ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है, फटाक से हो जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं। String is vibrating in fifth overtone, fifth overtone दिया है, है ना, तो अगर फिफ्थ ओवरटोन दिया है तो सर्कल कितने बनेंगे? 6 लूप बनेंगे, है ना। दो रिजिड सपोर्ट के बीच में थी वायर आपकी, तो 2.4 मीटर की वायर हो गई आपकी। The distance between the successive node and anti node कितना हो गया निकालना है। सिंपल क्वेश्चन है भाई, इससे सिंपल क्या मिलेगा आपको। चलो question number 25, length of first loop is 2.4 upon 6, so 0.4 metre. So ये 0.4 मीटर इतना तो आपको दो नोड्स के बीच का डिस्टेंस मिल गया और उसका आधा करो वो एंटी नोड मिल गया, तो 0.4 का आधा होता है 0.2, that is node and anti node का आंसर। सो ये था क्वेश्चन 25 का complete discussion. Let us discuss question number 26। जो बच्चे मेरे साथ सॉल्व कर रहे हैं वो वीडियो पॉज कर करके कर रहे हैं ना, ठीक है, या मुझे याद दिलाना पड़ रहा है बार बार, ठीक है। एनीवे जो नहीं पढ़ रहे कुछ भी, जिनको नहीं आता है वो मेरे साथ वीडियो फॉलो कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 26 देखो क्या है। क्वेश्चन नंबर 26 में ए वेक्टर दिया है, बी वेक्टर दिया है, सी वेक्टर दिया है और बोला है कि राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म करते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता कि बेस कौन सा है, हाइट कौन सा है और उनका जो हाइपोटेनियस कौन सा है नहीं पता। तो ये केस में कैसे करना है पता है क्या, इसमें ना आप देखो ऑप्शन क्या है, A B C D option में आपको वेक्टर दिया है और उसके बाद A square plus B square plus C square ऐसा रिलेशन दिया है। तो इसमें अगर आप वेक्टर के हिसाब से जाना स्टार्ट करोगे तो आपका आंसर नहीं बनेगा। आप क्या करो पता है क्या, ए का मैग्नीट्यूड निकालो, बी का मैग्नीट्यूड निकालो, सी का मैग्नीट्यूड निकालो। तो ए का मैग्नीट्यूड क्या होगा, देखो ओरली मैं बता देता हूँ यहाँ पे, nine square plus two square plus one square, so नौ प्लस चार, नौ प्लस चार कितना होता है भाइयों, तेरह, तेरह प्लस एक चौदह, ठीक है। तो ए स्क्वायर की वैल्यू हो गई चौदह, बी स्क्वायर की वैल्यू जो भी बनेगी one plus nine plus twenty five, one plus nine plus twenty five कितना होता है थर्टी फाइव, ठीक है। और ये सी कितना होता है two square plus one square plus सोलह, तो ये square root of twenty one. तो ये A square B square C square की वैल्यू मिल गई। अभी यहाँ पे देखो कौन सा इक्वेशन मैच हो रहा है, तो A square equal to B square plus C square match हो रहा है क्या, चेक करके देखो। तो यहाँ पे आप देखोगे 14 और 20 को ऐड करोगे, मतलब ए और सी को ऐड करोगे, A square plus C square को ऐड करोगे तो बी स्क्वायर के बराबर होगा। तो देखो A square C square B square किधर किधर है, ठीक है, तो इन्होंने तो हमें चक्कर में डाल दिया, बी और सी तो हमें सेम दिख रहा है। अभी क्वेश्चन ये है कि करना पड़ेगा ये पूरा, ओके शाणे लोग हैं, ए और डी तो डिलीट कर दिया, बी और सी में फंस गए आप, ठीक है। एनीवेज अभी यहाँ पे अगर आप देखते हो तो B square equal to A square plus C square तो मिल गया आपको। तो इससे हमें आइडिया ये आ जाएगी B has to be equal to A plus C का मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो yes option is A. Okay, so question number 26 का option is B. Okay, so mod of A is equal to B square B plus C. Okay, तो ये बन गया आपका क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं, स्क्वायर फ्रेम दिया है ABCD is form by four vertical rods, ठीक है। तो फोर वर्टिकल रॉड यूज किए ABCD of a mass M and a length L use किया है उन्होंने। This frame is in X Y plane such that A B coincides with X axis and A D coincides with Y axis. Okay, the moment of inertia of the frame about X axis पूछा है आपको, तो एक्स एक्सिस के हिसाब से आपको पूछा है। देखो ये क्वेश्चन को कैसे करेंगे, पहले डायग्राम देखो, ए बी सी डी और ए बी और ए डी आपको एक्स और वाई एक्सिस दे रहे हैं, ठीक है। एनीवेज, और सी डी और सी बी तो आपके पास है ही। आपको पूछा है कि moment of inertia of a frame about X axis पूछा है, तो सबसे पहले अबाउट which axis ये आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो C D about X axis क्या होगा और C B about X axis क्या होगा ये आपको निकालना पड़ेगा। So moment of inertia A B तो जीरो होगा, ए डी की वैल्यू जो होगी वो बी सी के बराबर होगी, that will be M L square upon three, और I D C की वैल्यू होगी एम एल स्क्वायर। तो ये हो गया आपका एक इक्वेशन। तो ये इक्वेशंस यूज करके टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया को इजीली कैलकुलेट किया जा सकता है। ये सिंपल क्वेश्चन है जिसको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है और उसके बेसिक फॉर्मूले पता है। क्वेश्चन नंबर 28 देखो क्या दिया है, यूनिट वेक्टर दिया है जिसको 0.8 I cap plus B J cap plus 0.4 K cap से रिप्रेजेंट किया है, तो बी की वैल्यू किसके बराबर होगी, है ना। तो यूनिट वेक्टर है तो इसका स्क्वायर रूट निकालो और, अ, मैग्नीट्यूड लो, तो 0.8 square plus B square plus 0.4 square has to be equal to 1। कुछ नहीं, सब्स्टिट्यूट करो, बी की वैल्यू लेके आओ, एक इक्वेशन मिलेगा आपको, वो इक्वेशन यूज करके आपको वैल्यू मिल जाएगी। सो क्वेश्चन नंबर 28 सिंपल था। क्वेश्चन नंबर 29 ये देख के आ जाना चाहिए आपको, फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। Magnetic susceptibility for paramagnetic and diamagnetic materials respectively क्या होता है, मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी, ठीक है। तो ससेप्टिबिलिटी का मतलब क्या होता है, ससेप्टिबिलिटी मतलब कितना वो ससेप्टिबल है वो आपको देखना होता है। तो ये फैक्चुअल डेटा है। मैग्नेटिज्म में अगर आपने डिफरेंस बना के रखा है, डायमैग्नेटिज्म, पैरामैग्नेटिज्म, फेरोमैग्नेटिज्म का बोर्ड्स में आपने बना के रखा होगा, ठीक है, तो वो वापस दो चार बार पढ़ लो, उसके ऊपर वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं। So small positive and small negative होता ही है।
पैरामैग्नेटिक एंड डायमैग्नेटिक। लेकिन इसमें आप सीक्वेंस भी देखो, कभी-कभी डायमैग्नेटिक मटेरियल पहले देंगे, पैरामैग्नेटिक दूसरा देंगे, तो ऑप्शंस फिर कंफ्यूजन हो जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको वो केयरफुली देखना है। That is a question number 29 का answer is C. A mass is suspended from a vertical spring such that it executes SHM with a frequency 5 hertz, ठीक है। तो एक रिजिड सपोर्ट है, वहाँ से एक स्प्रिंग कनेक्ट की है और उसके एंड में एक मास है और इसको एसएचएम परफॉर्म करवाया जा रहा है 5 हर्ट्ज है, ठीक है। तो T is equal to 1 upon N, तो 0.2 इसका टी होगा सेकेंड्स का। The spring is upstretched, okay, इधर से अपस्ट्रेच किया उसने at highest point of oscillation. तो maximum speed of a mass मतलब वी मैक्स की वैल्यू क्या होगी, तो हमें पता है वी मैक्स क्या होता है, ए ओमेगा होता है, है ना। तो omega 2 pi upon T. अभी क्वेश्चन ये आता है कि इसमें ए की वैल्यू कैसे निकालोगे आप, तो ए की वैल्यू निकालने के लिए क्या करोगे आप, देखते हैं। एफ दिया है 5 हर्ट्ज, तो T is one by five S, तो टी की वैल्यू आपको पता है 2 pi square root of M upon K. M is a spring constant होता है, एम होता है आपका mass, inertia factor, and K होता है स्प्रिंग कांस्टेंट। सो एफ आपको कंपेयर करना है। So restoring force F equal to K X and weight जो होता है वो M G, F equal to M G. तो ये दो इक्वेशंस आपके सेम हो गए, K X equal to M G. तो एम अपॉन के की वैल्यू एक्स अपॉन जी के बराबर आपको मिल गई। तो 2 pi equal to 2 pi square root of X upon G के हिसाब से आप पहले एक्स की वैल्यू निकाल लेना और वी मैक्स आपका ए ओमेगा हो गया, मतलब मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट या फिर एम्पलीट्यूड आपको चाहिए था जो एक्स के बराबर था, तो वी मैक्स की वैल्यू आपकी बन गई 1 by pi. Question number 31 देखते हैं, moment of inertia of a ring about an axis passing through the centre and perpendicular to plane in I. एक रिंग दिया है और सेंटर से जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो आई दिया है, इसमें कुछ नया नहीं है। रोटेट हो रहा है ओमेगा से, और एक ring Lee is gently placed on it. हाँ, तो अभी इसके ऊपर एक दूसरी रिंग ली है so that there centre coincide हो रहा है बोथ the rings, ठीक है, आइडेंटिकल है, मतलब दोनों का रेडियस सेम होगा, साइज शेप सब सेम होगा। Both rings are rotating about the same axis, then loss of kinetic energy निकालनी है, बराबर ना। पहला तो मतलब घूम रहा है, दूस-, उसके ऊपर और एक लोड और एक स्प्रिंग रखोगे तो, सॉरी, और एक रिंग रखोगे तो अल्टीमेटली उसका एनर्जी कम होने वाला है। So I one omega one equal to I two omega two which is equal to two times I one omega two. So omega two की वैल्यू हो गई। ये क्यों आया यहाँ पे, because दो मोमेंट ऑफ इनर्शिया को ऐड कर रहे हो, है ना, सो that's why ये आया। आई टू के जगह पे टू टाइम्स आई आया। So omega two I one omega one upon two I one which is equal to omega 1 upon 2. So kinetic energy first half of I omega square and kinetic energy of 2 half of I omega square. तो यहाँ पे I के जगह पे 2i लिखोगे और यहाँ पे जो आपको ओमेगा 2 की वैल्यू मिल रही है वो ओमेगा 1 अपॉन 2 मिल रही है, है ना। तो kinetic energy 1 minus kinetic energy of 2, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल पूछते हैं काइनेटिक एनर्जी के ऊपर। एक रोलिंग ऑब्जेक्ट देते हैं जो मूव कर रहा है, तो kinetic energy half of M V square plus half of I omega square, उसके हिसाब से आपको V is equal to R omega substitute करना पड़ता है। और आई ओमेगा इसमें से कोई भी एक फैक्टर की वैल्यू आपको निकालने बोलते हैं, कभी टी निकालने बोलते हैं, कभी डिस्प्लेसमेंट निकालने बोलते हैं, जो भी है आपको करना है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में पूछा है, क्वेश्चन 31 मार्क करो, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अभी यहाँ पे देखो एक बॉम्ब एक्सप्लोड हुआ है 3 पार्ट्स में जिसका मास सेम था।
Momentum of two parts जो दिया है हमें, थर्ड का क्या होगा, तो एक है हमारे पास टूटने के बाद P one P two P three ऐसा होगा, हमें दो पता है, तीसरा निकालना है, निकाल सकते क्या, निकाल सकते, क्यों नहीं निकाल सकते भाई? So P A plus P B plus P C has to be equal to zero, rearrange, get the answer, कुछ था नहीं इसमें, D is the correct answer. Question number 33 बघूया काय दिलं आहे। क्वेश्चन नंबर 33, आपके पास एक फोटोसेल है, frequency of incident of radiation is increased by keeping other factor constant, so nu greater than nu naught, stopping potential क्या होगा? यहाँ पे आपको एक सिंपल सी चीज यूज करनी है, आपको यूज करना है E V S, E into stopping potential, ये एनर्जी का equation equal to H nu minus H nu naught. So अगर आप न्यू इंक्रीज करो, देखो ना इसमें अगर आप न्यू इंक्रीज कर रहे हो तो स्टॉपिंग पोटेंशियल भी बढ़ेगा, है ना, ये बढ़ रहा है, ये अगर आप कांस्टेंट रख रहे हो मान लो, ठीक है, या फिर ये छो-, छोटा है इसके कंपेयर में, अगर इसको बढ़ रहा हो तो अल्टीमेटली इक्वेशन बढ़ेगा ना, simple. So question number 33 B, ये देखो क्वेश्चन 34, ये आ गया भाई सिंपल वाली बात, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट है, वर्टिकल सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है, सेंटर में क्या होगा? A mass attached to one end of the string crosses a topmost point on a vertical circular motion with a critical speed. तो यहाँ पे आपका क्रिटिकल स्पीड है, its centripetal acceleration when spring becomes horizontal पे क्या होगा? हॉरिजॉन्टल इधर, तो आपको v3 की वैल्यू निकालने बोलिए, तो v square upon r होता है, तो v3 square root of three R G होता है, तो स्क्वायर करो उसका three R G upon R, three G बनेगा ये, ठीक है। जिसको वर्टिकल सर्कुलर मोशन के फॉर्मूले पता है उसका इक्वेशन बनेगा, बाकी लोगों का नहीं बनेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने ऑलरेडी लिस्ट बना के दी है, उसमें ये पॉइंट मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट दिया है। क्वेश्चन नंबर 33 वाला भी फॉर्मूला मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट बोला था, तो वो एग्जाम में आएगा। The expression for electric field intensity at a point just outside uniformly charged thin plate sheet, ठीक है, तो एक थिन प्लेट शीट है उसके जस्ट बाहर, नहीं कि वो सिलेंडर आप बनाते हो गॉसियन सरफेस, वो वाला क्वेश्चन है, तो उसमें ई की वैल्यू होती है sigma upon two epsilon naught, है ना। तो थिन प्लेन शीट बोला है, ओके, तो यहाँ पे डी तो होता ही नहीं है इक्वेशन में, तो इंडिपेंडेंट ऑफ डी होता है। सो ए देखो ना एक लाइन में हो गया question. Question number 36, when a source of a sound moves towards the stationary observer, wavelength के ऊपर क्या फर्क पड़ेगा, है ना। तो v equal to n lambda होता है, हम्म, और frequency inversely proportional to lambda होती है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर एक सिंपल सा बात ध्यान में रखो, ये डोपलर इफेक्ट का क्वेश्चन है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैंने ऑलरेडी फॉर्मल लिस्ट में डोपलर इफेक्ट को एकदम इंपॉर्टेंट बोला है। तो वहाँ पे आपके पास फॉर्मूला है, लेकिन फॉर्मूला छोड़ो, आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ। मान लो ऑब्जर्वर सोर्स की तरफ मूव कर रहा है, है ना, तो सोर्स की तरफ आ रहा है, देखो ना आप प्लेटफॉर्म पे खड़े और गाड़ी आपके तरफ आ रही है हॉर्न बजाते बजाते, तो आपको आवाज इंक्रीजिंग लगता है ना, तो जब ये आवाज इंक्रीजिंग लगता है तो फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो गई, फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होती है तो वेवलेंथ क्या होती है, वेवलेंथ के ऊपर क्या होती है, फर्क डिक्रीज होता है। So decreases while frequency increases, option A is a correct.
Question number 37 again most important. देखो जो मैंने आपको लिस्ट दी है ना उसमें से ही सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ रहे हैं, और वो लिस्ट मैंने कैसे बनाई है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स के एनालिसिस के ऊपर, तो पूरा लॉजिकल चल रहा है हम लोग। तो जिसका कुछ भी पढ़ाई नहीं हुआ है वो लिस्ट के हिसाब से पढ़ना स्टार्ट करो, आपका स्कोर अच्छा आने वाला है। बार बार मैं सेम चीज रिपीट कर रहा हूँ। Deflection in galvanometer falls to one by fourth when it is shunted by 3 ohm, है ना, तो वन बाय फोर्थ हो रहा है, deflection shunted by 3 ohm, additional shunt 2 ohm connect कर दिया अर्लियर इसमें, डिफ्लेक्शन गैल्वेनोमीटर फॉल्स टू कितना होगा, IG upon I, S upon S G, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है गैल्वेनोमीटर का, लिख के लेना ये क्वेश्चन, ऐसे टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। So I G upon I one by fourth बोला है ना, तो one by four equal to three upon three plus G, so S shunt दिया है उन्होंने, तो रीअरेंज द क्वेश्चन का जो इक्वेशन है वो, तो G equal to nine ohm, yes, तो G equal to nine ohm मिला। अभी और बाकी है, जूम आउट करके नेक्स्ट पेज पे मूव करते हैं। Additional shunt 2 ohm is connected, then total shunt in resistance becomes, so S dash 2 into 3 upon 2 plus 3, तो 6 by 5 ohm हो गया ये। तो IG upon I, S dash upon S dash plus G, rearrange the values, so 1 upon 8.5 is the answer. 38 देखते हैं, a body is thrown from a surface of the earth with velocity v u meter per second, ठीक है, तो सरफेस ऑफ द अर्थ से ये फेंका है, maximum height in m above the surface of the earth up to which it reaches, तो नीचे से फेंका है और एक कितने हाइट पे जाएगा। तो ये जो क्वेश्चन है ये आपका टाइम खाएगा। तो अभी तक ना जो 38 क्वेश्चन हमने देखे उसमें ना ये एक पहला क्वेश्चन था इसके पहले भी, और ये दूसरा क्वेश्चन है जो आपका टाइम खाने वाला है, ठीक है। तो टाइम खाने वाले दो क्वेश्चन उन्होंने डाल दिए हैं। ये सिंपल है लेकिन ना ये डेढ़ मिनट वगैरह लेता है टाइम, डेढ़ मिनट से दो मिनट, जिसका ना स्पीड अच्छा है उसका भी, समझ रहे हो आप। तो ये केयरफुली करना है ऐसे टाइप के क्वेश्चंस। तो यहाँ पे ये फॉर्मूला तो मैंने इंपॉर्टेंट मार्क करके दिया था पहले ही, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी लिखा है मैंने मेरे जो वीडियो बना है उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लिस्ट में। So half of M V square, ठीक है ना, तो ये आपकी पास काइनेटिक एनर्जी है जिससे आपने फेंका है इनिशियल स्पीड से, लेकिन यहाँ पे आप सरफेस के अर्थ से ऊपर तक फेंक रहे हो, तो मतलब change in a gravitational potential energy, तो फाइनल माइनस इनिशियल, तो फाइनल कितना है minus G M upon R plus H, minus initial कितना है minus G M upon R. So rearrange करो, तो यहाँ पे रीअरेंज करने के बाद U square equal to two G M one upon R minus one upon R plus H, ये एम एम कट हो जाएगा ना इसके लिए। सो you square की वैल्यू होगी two G R H upon R plus H. Anyways, और इसको रीअरेंज करना पड़ेगा आपको, और रीअरेंज करते करते आप ये जो चीज है वो आर अपॉन एच के टर्म्स में लेके आओ, ठीक है, आर अपॉन एच के टर्म्स में लेके आके राइट हैंड साइड को भी एडजस्ट करना, और एच की वैल्यू आपको मिलेगी R U square upon two G R minus U square. तो ये था क्वेश्चन 38 का आंसर। ये आप मेरे साथ ही एक बार सॉल्व कर लो, आपका हाथ सेट कर लो, फिर आगे मूव करो। क्वेश्चन नंबर 39 जो बच्चे सॉल्व कर रहे हैं वो करना ही है भाई, आप छोड़ो मत, और जिनका कुछ भी नहीं है वो मेरे साथ वीडियो फॉलो करो। Question number 39, a series of a combination of N one capacitors is a charge to potential difference three V, ठीक है, तो सीरीज कॉम्बिनेशन एन वन का है, तो एन वन सीरीज कॉम्बिनेशन के लिए क्या यूज करते हो आप, सी अपॉन एन होता है ना, और पैरेलल के लिए आप ऐड करते हो। तो पोटेंशियल डिफरेंस थ्री वी का है और दूसरा जो है उसके लिए वी का है। टोटल एनर्जी चाहिए आपको, वो सेम है, टोटल एनर्जी सेम दिया है आपको। Value of C one in terms of C two, दोनों का कंपेयर करना है, कुछ नहीं, U equal to half of C V square, C equivalent for series C one upon N one और three volt connected in series, C equivalent for parallel N two C two, V connected in parallel. तो energy half of C one upon N one nine V square है ना, तो ये सब्स्टिट्यूट करो क्वेश्चन का, तो सी वन और सी टू के इक्वेशन आपको मिल जाएँगे। तो सी वन और सी टू का रिलेशन आपको मिल जाएगा। So option A is the correct option. अभी आपको देखो थोड़ा थोड़ा कॉन्फिडेंट फील होगा, क्योंकि I guess ये और एक टेस्ट पेपर हम लोग ने किया है, प्रीवियसली भी किए हैं, तो जितने टेस्ट पेपर्स आप देखते जाओगे हर टेस्ट पेपर में पचास क्वेश्चंस होते हैं, तो अल्टीमेटली आपको सिमिलर टाइप के क्वेश्चंस दिख रहे हैं हर जगह पे, है ना। ओके, क्वेश्चन फोर्टी देखो, heat energy is incident on the surface at the rate of a thousand joule per minute if a coefficient of absorption A दिया है आपको, आर दिया है, और then heat transmitted by the surface in a five minutes, तो टाइम की वैल्यू दी है। So R plus A plus T equal to one, तो टी की वैल्यू मिल गई, क्यू का वैल्यू दिया है, heat energy transmitted per minute Q T है ना, और फाइव मिनट्स में कितना होगा वो आपको निकालना है। So five hundred joule is the answer. Simple question, kinetic theory of gases का जो पार्ट है इसमें से ये रिफ्लेक्शन वाला जो फॉर्मूला है इसके ऊपर क्वेश्चन आता है। Let us discuss question number forty one. Two metal wires P and Q वो same length and material are stretched by the same load, ठीक है, तो दो वायर्स है, सेम लेंथ है, सेम मटेरियल है, masses are in ratio of M one is to M two, ठीक है, लेकिन मास सेम नहीं है। सो इलोंगेशंस निकालना है हमें पी और क्यू का, ठीक है, तो L P upon L Q हमें निकालना है, और अगर स्ट्रेच किया है तो दोनों के ऊपर जो फोर्स अप्लाई किया होगा वो भी सेम होगा। So F on P and F on Q, force on P, force on Q has to be same. So M P is to M Q, इसको हम M one is to M two लेते हैं। सो यहाँ पे देखो क्या किया है उन्होंने, लेंथ और एरिया, ठीक है, सो इसको इसका प्रोडक्ट लिया है लेंथ और एरिया का, और यहाँ पे भी लेंथ और एरिया, तो ये क्या होता है, लेंथ और एरिया वॉल्यूम के बराबर होता है ना, which is also equals to M one is to M two के बराबर इन्होंने कंपेयर करके रखा है। एनीवेज, सो यहाँ पे देखते हैं कैसे करना है। A P is to A Q is equals to M one is to M Q, ये दो चीजें हमारे पास अभी है, अभी इसको यूज करना है हमें कि किस तरह से करते हैं। सो, uh, वाई की वैल्यू है हमारे पास, आपके पास, uh, longitudinal stress upon longitudinal strain, that is Young's modulus का ratio F upon A delta L upon L. तो ये फॉर्मूला आप यूज कर रहे हो, सो डेल्टा एल की वैल्यू होगी F L upon A Y. So इससे हम बोल सकते हैं डेल्टा एल जो है वो एल अपॉन ए के बराबर है। So delta L one upon A, अगर हम लोग इनवर्स प्रोपोर्शन देखते हैं तो, so delta L P upon delta L Q which is equals to A Q upon A P which is equals to M two upon M one. तो यहाँ पे हमारे पास ये एक डायरेक्ट आंसर बन गया, so M two upon M one के हिसाब से। So question number forty one option is C is the correct option.
क्वेश्चन नंबर 42 देखते हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, देख के आ जाता है क्वेश्चन। एक्स की value A square B square upon C है, तो इसको सॉल्व कैसे करते हैं देखो, यहाँ पे आपको, अ, फिजिकल क्वांटिटी दी है, percentage error in measurement of a physical quantity A B C is 2 3 4, ठीक है, परसेंटेज एरर निकालना है। तो देखो delta X upon X equal to A square दिया है तो 2 delta A upon A plus 2 delta B upon B plus C delta C upon C, तो 2 टाइम्स डेल्टा ए अपॉन ए की वैल्यू 2 दी है, डेल्टा बी अपॉन बी की वैल्यू 3 दी है, डेल्टा सी अपॉन सी की वैल्यू 4 दी है। तो फाइनल आंसर देखो 2 into two, two into three, fourteen is the final answer. Straight forward question 30 second के अंदर हो जाता है, बहुत आसान है, इलेवन स्टैंडर्ड का फर्स्ट चैप्टर का है ये। क्वेश्चन नंबर 43, ग्राफ दिया आपको, stopping potential corresponding to the frequency of incident radiation F for the given metal, current variation बोला, करेक्ट वेरिएशन निकालने बोला, V naught is threshold frequency. So आपने जो ग्राफ्स का बनाया था, आपने एक लिस्ट बनाई होगी जिसमें फॉर्मूला और ग्राफ होगा, उसमें आप देख सकते हो कि ऑप्शन 1 जो है वो मैच हो जाता है। सो 43 ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 44 मध्ये बघूया काय दिलंय त्यांनी। क्वेश्चन नंबर 44 कंपाउंड माइक्रोस्कोप दिया है आपको, the focal length and aperture of objective is used respectively क्या होगा, है ना। तो अगर कंपाउंड माइक्रोस्कोप है तो focal length and aperture of the objective ये शॉर्ट एंड स्मॉल रखते हैं। कंपाउंड माइक्रोस्कोप का जो डेरिवेशन है आपका लाइट में, रे ऑप्टिक्स में, तो उसमें ये चीज दी है उन्होंने, तो वहाँ से ये क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड उठाया गया है, तो ऑप्शन डी। क्वेश्चन 45 देखते हैं, एनर्जी दिया है आपको इलेक्ट्रॉन का जिसमें डी ब्रोगली वेवलेंथ लैम्डा है, एच प्लैंक्स कांस्टेंट है, एम मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो E is equal to half of M V square energy है ना। तो एम वी मतलब पी होता है, तो डिवाइड करो एम से, तो पी स्क्वायर अपॉन एम बन जाएगा, तो हाफ एम पी स्क्वायर, और यहाँ पे पी के जगह पे एच अपॉन लैम्डा सब्स्टिट्यूट करो। So rearrange the equation, get the answer. Question number 45, ये मैंने हमेशा इंपॉर्टेंट बोला है, एनर्जी के ऊपर क्वेश्चन पूछते हैं जब भी आप एक डी ब्रोगली वेवलेंथ के बारे में बात करते हो, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मेरे जो लिस्ट बना के दिया है आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का, उसमें ये इंक्लूडेड है। क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं, N number of waves are produced on a string in 0.5 seconds, तो टाइम दिया है आपको। Now the tension in the string is a double, tension को डबल किया आपने, assuming length and radius constant, number of waves produced in a 0.5 seconds for the same harmonic will be. So N2 upon N1 दिया है आपको, square root of T2 upon T1, ये है आपके पास फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला। फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला ये कैसे मिला आपको, n is equals to, frequency का एक फॉर्मूला होता है n is equals to one upon twelve square root of T upon M, ये फॉर्मूला है, ठीक है। तो वो फॉर्मूला से frequency directly proportional to square root of T one, ये सब यूज किया है उन्होंने, उसके हिसाब से ये जनरेट किया formula. So T two T one का रेशो अगर आप देखते हो तो टी टू की वैल्यू आपको दी है उन्होंने टी वन के टर्म्स में, सो उसको सब्स्टिट्यूट करो, get the answer. So N two is square root of two N one, so B is the correct option. Simple question है, ऐसे क्वेश्चन आपको छोड़ के नहीं आए, करके आने। क्वेश्चन नंबर 47 अगेन ये आपका इलास्टिक एनर्जी के ऊपर क्वेश्चन है। Increase in energy of a metal of a bar length L and cross sectional area A दिया है, इसको कंप्रेस किया है with load M along the length, तो वाई आपको दिया है Young's modulus of material. Anyways, तो ये क्या होगा, आपको एनर्जी निकालने बोला है तो यू निकालने बोला है, तो ये स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूला होता है, U is equal to half of stress into strain. Substitute करो F upon L, change in length per unit length, तो इसमें change in length per unit length अगर आप सही ढंग से सब्स्टिट्यूट कर दोगे आपका आंसर आएगा option number B, F L square upon two A Y. ये सिंपल क्वेश्चन है, ये करने में आपको ज्यादा तकलीफ नहीं होनी चाहिए, तो भी देखते हैं volume is equal to L into A होता है, स्ट्रेस होता है F upon A, so Y is equal to F L, F upon A, L upon L, है ना, so F L upon A Y, तो ये आप रिप्रेजेंट कर सकते हो यहाँ पे। So strain L upon L है, so U is equal to half of stress into strain, और ये एल ए ये आपको एक मिल गया, सो रीअरेंज करो, get the answer. Question 47। Question number 48 देखते हैं। आपको बोला है ratio of a magnetic fields due to bar magnet at the two axial points P one and P two, जो सेपरेट किए हैं एक दूसरे से 10 सेंटीमीटर is 25 is to 2, तो ये दिया है आपको बी वन और बी टू का ratio. Point P one is situated at 10 centimetre from the centre of the magnet, है ना, तो सेंटर ऑफ मैग्नेट से 10 सेंटीमीटर पे है। So magnetic length of the bar magnet at P one and P two are on the same side of a magnet and distance P two from the centre is greater than the distance P one from the centre. ये सब आपको दिया है उन्होंने इक्वेशन में। सो, अगर एक डायग्राम ड्रॉ करते हो आप, सो एक बार मैग्नेट दिया है point P one point P two के डिस्टेंसेस 10 और 10 सेंटीमीटर के हिसाब से, बी वन बी टू का रेशियो 25 टू 2 ऑलरेडी दिया है उन्होंने। सो एनीवेज बी एक्सिस का फॉर्मूला होता है mu naught upon four pi two times P upon R square L square. ये एक फॉर्मूला है जो मैग्नेटिज्म में आप पढ़ोगे, तो यहाँ पे आपको ये फॉर्मूला डायरेक्ट पता होना चाहिए। तो एनीवेज यहाँ पे आपको इक्वेशन दिया है, आपको इक्वेशन में रिस्पेक्टिव वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करके लेके आना है, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट पी नहीं दिया है लेकिन लेंथ दी है, तो इसके लिए आपको इतना सब मगजमारी करना पड़ रहा है, अदरवाइज आपका क्वेश्चन इजीली बन सकता था। सो बी वन निकालो, बी टू निकालो, B one upon B two का रेशो लो और B one upon B two के जगह पे twenty five to two substitute करो, टेक द रेशो एंड उसके बाद रीअरेंज करना है इक्वेशन। मैग्नेटिक लेंथ आपको जो मिलेगी that will be two L. अगर आप L equal to five centimetre ऐसा मिलता है और अगर ऑप्शन में भी 5 सेंटीमीटर उसको टिक करके मत आना, बड़ी बेवकूफी होगी क्योंकि इतना बड़ा सॉल्व किया आपने। मैग्नेटिक लेंथ हमेशा टू एल होता है, तो that's why answer is a 10 centimetre. समझ रहे हो, फालतू के एरर्स नहीं करने हैं। क्वेश्चन नंबर 49, सैटेलाइट रिवॉल्व हो रहा है एक सर्कुलर ऑर्बिट में और एक हाइट है और, uh, above the surface of the earth of a radius R. Speed of a satellite in its orbit is 1/4 of the escape velocity, है ना। तो आपको ऑर्बिटल स्पीड दिया है एंड एस्केप स्पीड दिया है और बोला भी है escape speed 4 times orbital speed है। सो रिलेशन निकालना है आपको। तो यस, वीओ की वैल्यू दी है square root of GM upon R plus H, V square root of GM upon R. So 4 times V naught equal to V, rearrange करो इक्वेशन को, seven R equal to H. ये मोस्ट फेमस क्वेश्चन है और ये बहुत सिंपल है, ऐसा क्वेश्चन आपको गलत करके नहीं आना है और ऑप्शन भी करेक्ट टिक करके आना है। तो 49 का ऑप्शन इज डी। देखते हैं question number 50, pipe is a closed at one end, has a length of 83 centimetre. Okay, 83 centimetre, 83 ten raised to minus two metre. Number of possible natural oscillations of Air column whose frequency lie below thousand hertz कितना है, ये आपको बोला और वी दिया है आपको, एल दिया है, वी दिया है, तो natural frequency V upon four L होता है पाइप क्लोज एंड वन एंड का, तो एन नॉट निकालो और N naught N one N two N three ये जो होता है ना ये hundred two hundred three hundred के टर्म्स में होता है। So number of possible natural frequencies अभी यहाँ पे देखो कितना है, that will be five. So यहाँ पे अगर आप सॉल्व करते हो और आगे तो आपको पता चलेगा कि नेचुरल फ्रीक्वेंसीज जो है वो फाइव पॉसिबल बन सकती है ये स्पेसिफिक केस में। So option is a C. Anyways, तो ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का आंसर। अभी तक हमने जितना भी क्वेश्चन पेपर को डिस्कस किया है, आपने एक चीज नोटिस की होगी, ओवरऑल क्वेश्चन पेपर में, आज के टेस्ट पेपर में जो वीडियो आपने देखा है उसमें फोर्टीन क्वेश्चन ऐसे थे, फोर्टीन फिफ्टीन क्वेश्चन ऐसे थे जो वन लाइनर थे, देख के आप लिख सकते थे। तो देखो फोर्टी फाइव मिनट्स का टाइम ड्यूरेशन है, अभी डिवाइड कैसे करोगे? उसमें से पहले पांच मिनट आप छोड़ दो, क्यों पता है? क्योंकि एग्जामिनर आएगा, आपकी साइन लेगा, वो सब मगजमारी तो हमेशा हर साल होता है, ठीक है, तो उसमें आपके तीन चार पांच मिनट निकल जाते हैं। अगर पहले ही अगर आपका साइन ले रहे हैं और डायरेक्टली दस बजे आपका पेपर स्टार्ट हो रहा है, जो भी टाइम होगा मुझे नहीं पता टाइम कब होगा, तो जब भी स्टार्ट होगा आपका पेपर उसके पहले अगर उन्होंने साइन वगैरह लिया तो प्रॉपर डेढ़ घंटा मिलेगा, अगर बाद में लिया तो उधर टाइम जाता है। तो मान लो फोर्टी फाइव मिनट्स है, तो फोर्टी फाइव मिनट्स में से एक तीन चार मिनट आपके गए वो सिग्नेचर वगैरह करने में, ऐसा मान के चलते हैं। तो मान लो अभी मेरे पास फोर्टी मिनट्स है रफली और फोर्टी मिनट्स में मुझे फिफ्टी क्वेश्चंस को हिट करना है, तो पंद्रह क्वेश्चन जो है मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था कि आप इमीडिएटली क्वेश्चन पेपर देखोगे फटाफट कि कौन सा क्वेश्चन क्या है और सीधा उसको मार्क कर दो। तो जो पंद्रह क्वेश्चन है ना वो आपके सात मिनट के अंदर हो जाने चाहिए, सात मिनट के अंदर। तो थर्टी टू मिनट्स आपके पास अभी है और थर्टी टू मिनट्स में अभी आपको चालीस क्वेश्चंस को हिट करना है। और अगर आपको वो पांच मिनट जो आपके वेस्ट होने वाले थे वो अगर मिल गए तो वेरी गुड, तो फिर थर्टी सेवन मिनट्स में आपको फोर्टी क्वेश्चन हिट करना है। अभी यहाँ पे आप एक बात देखो, जो पंद्रह क्वेश्चंस थे तो बचे थर्टी फाइव क्वेश्चंस, तो थर्टी फाइव क्वेश्चंस में से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस ऐसे थे जो वन लाइनर थे, मतलब तीन चार लाइन से ज्यादा उनका सोल्यूशन नहीं है अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो। तो ट्वेंटी फाइव प्लस ये पंद्रह क्वेश्चंस मतलब चालीस क्वेश्चंस आपके बहुत जल्दी होने वाले हैं। तो जो बचे हुए दस क्वेश्चंस है ना वो आपके टाइम कंज्यूम करेंगे, मतलब डेढ़ से दो मिनट लेंगे, उतना आप टाइम दो उनके लिए, तभी जाके फोर्टी फाइव मिनट्स के अंदर आपका होगा। अगर कोई क्वेश्चन आपको दो तीन मिनट, चार मिनट, पांच मिनट अगर ऐसा गया तो छोड़ दो वो क्वेश्चन इमीडिएटली उधर ही, पहले ही देख लो कि कितना टाइम लगेगा, क्योंकि आपको एक अंदाजा होता है कि ये क्वेश्चन को मुझे कितना टाइम लग सकता है, पहले ही पता होता है हमें जिसने प्रैक्टिस किया है। तो अननेसेसरी अपना ईगो मत रखो वहां पे कि मुझे करना ही है, इमीडिएटली आप केमिस्ट्री सॉल्व करना स्टार्ट करो, केमिस्ट्री जल्दी खत्म करो, उसके बाद अगर आपके पास टाइम है तो वापस वो क्वेश्चन पे आओ। लेकिन अगर तो भी अगर नहीं हो रहा तो एंड में जाके कोई तो एक आंसर टिक करके आओ, छोड़ना नहीं है कोई भी क्वेश्चन, समझ रहे हो आप, एक कैलकुलेटेड गेस करो तो आपका हो जाएगा। तो ये था कंप्लीट डिस्कशन। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहा है तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि क्या आपको अच्छा लग रहा है। यहाँ पे मैंने आपको 170 प्लस कैसे स्कोर करना है, प्रॉपर अच्छा स्कोर कैसे करना है, उसके एट स्ट्रेटेजीज का एक ऑलरेडी ऑलरेडी मैंने बनाया है, वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में देख दूंगा, वो आप देख लेना। दूसरा, मैंने PREPARATIONPREVIOUS YEAR के और क्वेश्चन पेपर्स अपलोड किए, उसकी लिंक भी मैं नीचे देने वाला हूँ। तीसरा, फिजिक्स के most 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 important topic कौन से है उसका भी एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है, वो भी आप देख लेना, ठीक है। तो सारा आपका जो काम का मैटर है जो MHT-CET में आपको लगने वाला है अपकमिंग एग्जाम्स में, वो पूरा मैंने अपलोड कर दिया है। अभी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये वीडियो आप प्रॉपरली देखो, प्रॉपरली प्रैक्टिस करो। आपको और क्या चाहिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे बता देना। I will try to make most of the content जो आप मेजोरिटी के साथ बताओगे। मुझे नहीं पता ये वीडियो आप तक कब तक पहुंचेगा, तो अगर आप देख रहे हो आप अपने फ्रेंड्स को भी बताओ, क्योंकि सबका फायदा करके हम लोग आगे जाना चाहते हैं, है ना। आपके फ्रेंड्स का भी फायदा होने वाला है इससे, तो डेफिनेटली मैक्सिमम शेयर करो। जितना ज्यादा आप शेयर करोगे उतना ज्यादा और वीडियो बनाने में मजा आता है, एनर्जी आता है। मेहनत मैं करूंगा, आप सिर्फ साथ देना। Thank you so much.